जो ग्रूप थियोरी है बिसिकली मैंने उसे चार सेग्मेंट में बाटा हुआ है पस सेग्मेंट में जो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होते हैं ग्रूप के मतलब ग्रूप के स्ट्रक्चर से रिलेटेड जो क्विश्चन आते हैं स्ट्रक्चर से रिलेटेड जो औरपर के नाइन फार्स अससा गुड़ इवनिंग और ये दो सब्जेक्ट के लिए भी होगा कि अहां उस्पध्जेक्ट के लिए मतलब कि आप कोई सब्जेक्ट पर्चेस करना चाहा रहे हैं कि टो इसे हमने क्या किया है कि चाहरे है वी अद्विकार आइसा इंपॉटेंट सेग्मेंट में आटा हुआ है एंपॉटेंट में की बात करेंगे जिसमें की एप बात करेंगे और दिन हम बात करेंगे iques condition नॉरमल larger group की तेन कम्हों मॉर्हेयजम की और दिन पर तेंट को स्टार्ट करते हैं तो जो कसज हमारा जो group के structure से related question बनता है वो सबसे पहले जो question बनता है वो order of elements से या फिर element की counting से related question बनता है ठीक है जैसे कि इस question को अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या है कि let g be a group of order n and h is equal to x belongs to g such that x to the power k not equal to identity then which of the following is our correct ठीक है h except मेरे पास है और उसमें वैसे element है जो kth power पे identity नहीं देते हैं then which of the following are correct तो यह k है उसके respect में और n जो की group का order होगा उसके respect में कुछ बाते कही गई है यहाँ पे तो आपको बताना है कि कौन सा option इसमें से true होगा ठीक है यहाँ पे k हमने arbitrary लिया हुआ है आम तोर पर जब question pyq में देख सकते हैं वो यहाँ k की कोई value रखता है तो हमने k के different values के लिए यहाँ पे choices रखे है आपके सामने ठीक है कि n की value और k की value क्या होगी देन answer क्या होगा जैसे कि first option कहरा है कि n अगर हमारा 2022 हो जाता है और k अगर हमारा 2021 हो जाए then h की cardinality क्या हो जाएगी even हो जाएगी ठीक है तो क्या यह बात ठीक है फिर आपको देखना है कि n अगर 2021 है और के अगर 2020 है देन एच की काडिनलिटी क्या होगी और फिर उसी तरीके से बांकी ऑप्संस भी है वैशाली प्रजापती गुड़ इबनिंग दिपांसी अगरवाल गुड़ इबनिंग पारूल सर ग्रूप थेयरी के क्वेश्चिन्स यहां पर ओनली CSR निट के प्रिवियस हैं मुझे तो लग रहा है कि दो तीन क्वेश्चिन ही गलती से आपको पीवाई क्यू मिल जाए यहां पीवाई क्यू मिलेगा ही नहीं आज के लिक्चर में आपको ठीक है वैशाली प्रजापती गुड़ इबनिंग राहुल चौधरी गुड़ इबनिंग यह कुश्चिन आपको पीवाई क्यों लग रहे है किसे एक जाम् में पुछा रहा है किसी में नहीं पूचा है यहां पर जैसे एक आंसर मेरे पास आया है इंड़ु इादब का भी आणसर है ठीक है तो देखें, n की value 2022 है, और k की value 2021 है, अब k की value 2021 का क्या मतलब हुआ, कि x to the power 2021 not equal to identity होगा, अब x to the power 2021 not equal to identity है, और group का order क्या है, order of g हमारा 2021 है, sorry, 2022 है, group का order हमारा 2022 है, जोती sir question series ही रहेगी आज की, हाँ question होगा और उससे related concepts होगे, क्योंकि अब तो exam आ गया ना, तो अब भी अब concept पर के क्या ही होगा, question नहीं पर के benefit होगा, h क्या है, h एक set है simply, जिसमें की group के वैसे member है, जो kth power पे identity नहीं दे रहे हैं, ठीक है, group के वैसे member है, जो kth power पे identity नहीं दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे, अगर option a के हिसाब से देखा जाए, तो 2021 पावर पे identity नहीं दे रहा है यह, जहाँ पर group का order क्या है, 2022 है, तो h के बार cardinality का set होगा, या फिर odd cardinality का set होगा, ऐसा, ठीक है, तो यहाँ पे group अगर हमारा 2022 order का है, और 2021 पावर पे x identity नहीं दे रहा है, इसे थोड़ा मैं simplify करता हूँ, हाँ, जैसे कि मान लिजे, कि आप से बोला जाए कि x to the power 4 not equal to identity, ठीक है, यह एक example मैं यहाँ आप explain करने की कोशि कर रहा हूँ, तो जैसे हमारे पास होता है x to the power n equal to identity, यह किस बात को imply करता है, कि order of x divide कर रहा होगा n को, है न, order of x किसको divide कर रहा होगा, n को divide कर रहा होगा, तो उसी तरीके से यहाँ x to the power 4 not equal to identity है, तो order of x does not divide 4 हो जाएगा, मतलब x का order क्या नहीं हो सकता, 1 नहीं हो सकता, 2 नहीं हो सकता, और 4 नहीं हो सकता, इस बात की तो guarantee हो जाती है, न, हैगी नहीं, तो यहीं से आपको समझ के इस concept पे काम करना है, ठीक है, अब x to the power 2021 identity नहीं है, तो इसका मतलब क्या होगा, इस जो है, 2021 order का तो element नहीं ही होगा, उसके अलाबे, x 2021 के जो divisors होंगे, उस order का भीonent नहीं हो सकता है, ठीक है, समझ रहे हैं, क्या concept कह रहा है, concept को अच्छे से समझेए, कि x जो है हमारा वो 2021 order का तो नहीं ही होगा, 2000 के जो divisors हैं, उस order का भी नहीं को सकता, तो सोचिए कि 2021 के divisor क्या सब होंगे ठीक है तो अब यहीं से जो concept हमें use करना है वो सामने निकल कर आएगा कि 2021 के जो divisor होंगे वो क्या होंगे तो 2021 एक odd number है ठीक है और odd number को कोई even number divide नहीं कर सकता ठीक है क्योंकि अगर even number odd number को divide करेगा तो उसमें 2 का factor निकलेगा तो वो even हो जाएगा ना इतका मतलब x जो है हमारा इतका order क्या होगा order of x जो है पहली बात तो one नहीं हो सकता है ना क्योंकि एक one order का element होता तो डिवाइड नहीं करेगा मतलब x का order even हो सकता है यहां पर ठीक है क्योंकि यहां पर second power पर हमें क्या मिलेगा अगर identity मिल रहा है तो definitely 2021 पावर पर नहीं मिलेगा तो x का order 2 यहां पर possible है order of x2 क्या हो सकता है पॉसिबल हो सकता है ठीक है अब आगे आ जाईए आप देखिए ग्रुप आपका कितने order का है 2022 order का है अब ग्रुप अगर हमारा 2022 order का है तो इसमें two order का element definitely मिलेगा तो अच्छी theorem for finite group क्या कहता है कि कोई प्राइम नंबर अब देखिए question के साथ ही मैं concept भी recall कर वाता चल रहा हूं कि कोई प्राइम नंबर अगर group के order को divide करे तो उस order का element guarantee से मिलता है ठीक है तो इस group के पास दो order का element तो definitely मिलेगा एन अगर मैं even लेकर चलता हूं तो एन अगर मैं even लूँगा तो दो order का element मुझे मिलेगा और वो दो order का element यहां आएगा इस set का member बनेगा क्योंकि जो दो order का element होगा वो 2021 पावर पे identity नहीं दे रहा होगा ठीक है अब दो order के element के अलावे जो भी होंगे अब उसके अलावे जो भी होंगे वो कितने order के हो सकते हैं even order के हो सकते हैं odd order के हो सकते हैं कुछ भी होंगे लेकिन greater than equal to three order का element होगा अब थोड़ा सा concept को elaborate करते हैं कि कोई भी group G है दुनिया का matter नहीं करता तो इसे आप तीन set के union में लिख सकते हैं ख फ्ष्वन और हच ग्रेटर देंडीक कल टू ठेहां से देखिएगा यunta में क्या जयेगा आइडेनिटिटी आ जयेगा एच टू में क्या आ जयेगा एक्स त departments such that order of x equal to 2 और यहां पर क्या आ जाएगा such that order of x greater than equal to 3 दुनिया का कोई भी ग्रूप G है उसे आप इन तीन सेट के यूनियन में हमेशा दिखा सकते हैं ठीक है तो तीन या तीन से बड़े order के element का collection जो होता है वो हमेशा क्या होता है even collection होता है यह collection हमेशा even होगा क्यों क्यों क्य है कि एक या दो order के जो element होते हैं वही self inverse होते हैं यह if and only condition है कि अगर कोई element self inverse है एक या दो order का होगा और तीन या तीन से बड़े order का element कभी self inverse नहीं हो सकता तो तीन order का कोई एक element यहां पर आएगा तो साथ में उसका inverse भी आएगा जो तीन order का होगा तो counting को even बना देगा चार के counting और यह counting जो है यह तो हमेशा odd ही रहेगा वन तो odd ही है तो यह depend करने लग जाता है अगर order of group हमारा even हो जाए तो उस situation में क्या होगा अब देखिए यह odd है और यह even है तो odd even add करके कितना हो गया odd तो फिर odd में मैं odd add करूंगा तभी तो even होगा ना तो यहां पर क्या हो गया कि even order के group में दो order के element की counting हमेशा odd होती है उसी तरीके से order of g अगर मेरा odd हो जाए तो यहां पर क्या हो जाएगा group अगर odd order का है तो यह तो हमेशा even रहने वाला है और यह हमेशा odd रहने वाला है तो odd plus even odd हो गया अब मैं इसमें even add करूंगा तभी odd होगा है ना तो इसका मतलब यह है कि group अगर odd order का है तो उसमें दो order के element की counting हमेशा even होगी group अगर even order का है तो दो order के element की counting हमेशा odd रहेगी यह concept यहां से निकल कर आया अब आप लोगों ने जो options आंसर बताये हैं तो पहले इससे analysis कर लेते हैं आंसर पर चलते हैं फिर मैं आप लोग के comment भी पढ़ूंगा कि हां किनका answer सही हो रहा है ठीक है तो चलते हैं अब यहां से एक चीज़ आप conclude कर लीजिए कि group even order का है तो क्या है दो order के element की counting odd है और ग्रूप अगर odd order का है तो दो order के element की counting even है अब आते है question पर अब question में आप देखिए कि group तो आपको even order का दिया हुआ है तो दो order के element तो आएंगे ही आएंगे ठीक है अब दो order का element कम से कम एक मिलेगा वाइक कोची theorem for finite group लेकिन एक से ज़्यादा कितने मिलेंगे वो हम नहीं जानते हैं लेकिन इस बात की guarantee है कि group अगर even order का है तो द order के element की counting क्या होने वाली है odd होने वाली है ठीक है तो दो order अब देखिए यहां पर एक order का element तो इस set में मिलेगा नहीं क्योंकि एक order का element तो 2021 पावर पे identity बन जाएगा मुझे वैसा चाहिए जो 2021 पावर पे identity ना बने तो इसमें दो order के element आएंगे या फिर दो से बरे order के element है तो हमेशा क्या रहने वाला है odd और प्लस बांकी दो से बरे मतलब तीन या तीन से बरे order के element की counting जब भी होगी तो क्या होने वाली है even होने वाली है odd प्लस even क्या हो गया odd हो गया ना हमारा तो इसका मतलब n की value अगर 2020 लेते हैं तो फिर हमारा cardinality of h क्या होगा odd प्लस even मतल हो जाएगा मतलब simple सी बात है कि group अगर मेरा even order का है तो इस set h की cardinality क्या हो जाएगी odd हो जाएगी अगर अगर k की value मेरे पास क्या दिया हुआ है odd दिया हुआ है बात समझ रहे हैं अच्छे से समझेगा नहीं अगर किनी को कोई doubt हो तो एक बार comment box में पूछ लेंगे तो n यहाँ पे even है k odd है तो h क्या होगा odd तो option a तो false हो गया हमारा अब यहाँ पे यह c और d में आप देख सकते हैं कि n तो मुझे even ही दिया गया है ठीक है लेकिन k भी साथ में even ही दिया गया है लेकिन अभी तो k odd पे बात कर रहे थे ना दो हजार 21 पे बात कर रहे थे तो यह option गलत हो गया है इसमें किनी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए अब आगे चलते हैं कि n की value क्या है अपना 2020 है और के की value हमने 2018 रख ली है ठीक है पावर 2018 not equal to identity ठीक है अब x to the power 2018 अगर not equal to identity है हमारा तो इसका मतलब क्या हुआ कि order of x1 तो अभी भी नहीं हो सकता क्योंकि x अगर एक order का होगा तो 2018 पावर पे identity हो जाएगा अच्छा अब order of x अगर मैं 2 लेता हूं तो वो भी अब यहां पे नहीं आएगा क्योंकि x अगर दूसरे पावर पे identity दे रहा है तो 2018 पावर पे भी identity देने वाला है इस बात की guarantee है तो अब क्या हुआ order of x क्या हो जाएगा यहां पे greater than equal to 3 हो जाएगा बतब जो भी x यहां पे आएगा उसका order चाहे जो भी हो greater than equal to 3 होगा तो तीन या तीन से बरे order के element का जो collection हम बनाते हैं वो हमेशा क्या होता है even होता है ठीक है तो concept अच्छे से समझना है तो अगर n की value 2020 है और साथ में k का value भी अगर मैं even रखूंगा तो h की cardinality मुझे क्या मिलेगी even मिलने वाली है आप यहां से देख सकते हैं तीन या तीन से बरे order के element की counting हमेशा क्या मिलेगा even मिलने वाला है तो यह अपना d number तो true हो गया अगर d true है तो c number false हो जाएगा हमारा अब n की value अब यहां पर देखिए अलग case है कि n हमारे पास अभी odd दे दिया अभी n ही odd दे दिया मुझे ठीक है और k मुझे क्या दे दिया even दे दिया 2020 तो n हमारा odd है k हमारा even है तो अब इस case में क्या कह सकते है तो चलिए last time b number के लिए देख लेते है n हमारा क्या है 2021 और k की value क्या दिया है 2020 दिया है तो अभी जो h define करेंगे वो क्या होगा x such that x to the power 2020 is not equal to identity ये बनेगा हमारा अब देख लीजे n हमारा 2021 order का है मतलब n हमारा odd order का है order of x अगर 1 हुआ तो वो h का member नहीं बनेगा क्योंकि अगर identity है तो 2020 पावर पे भी identity बनने वाला है अब order of x अगर मैं 2 लूँगा तब तो वो इसलिए कभी नहीं होगा क्योंकि group हमारा odd order का है group के order को 2 divide ही नहीं कर रहा है तो यहां तो दो order का element होगा ही नहीं तो इसमें कहां से belong करेगा अब इसका मतलब क्या हो गया कि इस case में अब order of x greater than equal to 3 होगा तब जाकर के वो यहां का member बनेगा ठीक है तो अब यहां पे 3 या 3 से बड़े order के selective element का collection यहां पे क्या बनेगा हमेशा even बनने वाला है ठीक है निखिल आपका जो भी question है मैं आ रहा हूँ उस question पर पहले इस question को conclude करता हूँ मैं ठीक है तो order of x greater than equal to 3 type के element यहां पे आएंगे तो उनकी counting हमेशा even रहने वाली है तो मतलब n अगर odd है और k अगर मेरा even है तो h मेरा even बनेगा वो यहां से हम conclude कर रहे है तो h even तो यहां पे दिया नहीं है h odd दिया हुआ है मुझे तो यह भी फिर गलत हो जाएगा तो इस question में किनी को कोई doubt नहीं होगा किनी को है तो वो पूछ सकते हैं ठीक है तो d number तो a d कुछ लोगों ने बोला है तो d तो true है और a में क्या दिख्या थे वो पता चल गया होगा अब आते हैं निखिल के question पर निखिल क्या कहा रहे है कि what if there are even element of order 2 किस case में कहा रहे है निखिल मतलब कब आपको दो order के element even counting में चाहिए क्योंकि यहां पर मैंने proper analysis आपको बताई है कि जी तो दुनिया का कोई भी group होगा उसका order या तो even होने वाला है नहीं तो odd होने वाला है group अगर even order का होगा तो यह हमेशा odd है और यह हमेशा हमेशा के लिए even है तो even plus odd odd हुआ तो अब odd में तो मुझे odd जोरना मजबूरी है ना तभी तो यह even बनेगा group अगर even order का हुआ तो दो order के element के counting हमेशा odd होगी और group अगर odd order का हुआ तो similar procedure से दो order के element के counting हमेशा even होगी इसके अलाबे दूसरा कोई case हो ही नहीं सकता है ठीक है प्रीती रोहिला कह रही है कि सर option one repeat कोई नहीं कर देते हैं option one repeat option one में n की value 2020 है k की value 2021 है मैं फिर से explain कर देता हूं इसको हां या फिर यहीं पे तो किया था चलिए कोई नहीं मैं इसको wipe out करता हूं और फिर से clearly explain कर देता हूं इसको कि इस question को करने के बाद दो order के element की counting जैसे question में आपको life में कभी दिक्कत नहीं आएगी ठीक है कि इन की value 2020 है कि अरी हाँ कि एन की value क्या है 2022 है के की value है हमारा 2021 तो जो एच हमने define किया है वो क्या है x belongs to g such that x to the power k k का मतलब 2021 is not equal to identity ठीक है तो अब देखे अगर मैं x का order क्या लेता हूं अगर x का order में one लूंगा तो एक order का यहां नहीं आएगा क्योंकि वो तो 2021 पावर भी identity होगा तो यह यहां नहीं जाएगा अगर order of x में क्या करता हूं टू ले लेता हूं तो ग्रूप even order का है इसमें दो order का element निश्यत रूप से मिलेगा जो element दूसरे पावर पर identity बन रहा है वो हर even पावर पर मतलब फिर चौथे पावर पर चठे पावर पर आठवे पावर पर है ना इस तरीके से आइडेंटिटी बनता रहेगा लेकिन और पावर पर identity नहीं बनेगा क्योंकि यह दो order का element है तो इसका मतलब यह जो दो order का element है यह यहाँ पर आएगा अब अभी अगला वाला हैं तो पेर में आते हैं तो इवन काउंटिंग के साथ हाएंगे और प्लस इवन टोटल काउंटिंग क्या हो जाएगी अपनी ओड हो जाएगी बट्रो और नहीं निखिल की बात करें कि why is s2 always odd? कि निखिल s2 always odd कहा हो रहा है? जब group even order का है तब हमारा s2 odd order का है ना? जब group हमारा odd order का है तो s2 even order का हुआ ना? और तामने तो देख रहे हैं मैं add करके बता रहा हूं properly तो even plus even तो even ही होगा ना? निखिल कह रहे हैं even जब इवरन elder काया यह county हमें साइनों होगी गुड़ हमें साइन होगी तो इवरन फ्लस और अब जुब जू बचा वह दो डर के अलिमेंट होगा तो ओड में अलड गॉन्टेंग तभी तो गुरूप करेंगे तो गुरूप के अलडर के बराबर होना अब इस तरह के question में कभी कोई doubt नहीं रहेगा आपको ठीक है तो चलिए एक और question आपके सामने है पिछली बार k पे in general करवाया मैंने आपको अब x की value 15 रखके question दिया है तो आई होप इस question का answer आप लोग बहुत अच्छे से करेंगे बताइए इस question का क्या answer है h अगर हमने कुछ इस तरीके से define किया है कि x belongs to g such that x to the power 15 not equal to identity x to the power 15 equal to identity and x itself not equal to identity ठीक है then which of the following is our correct हाज है बिल्कुल तो हमारा क्यासा सेट है तो एच में group के वैसे element है जो 15 हमें power पे identity देते हैं लेकिन वो खुद identity नहीं है मतलब वैसे non identity element जो 15 पावर पे क्या देते है हमें identity देते हैं वैस हमने वैसा कुछ define किया हुआ है तो अब n के even होने से या एच के odd होने से group के order के बारे मतलब group के order के even odd होने से एच की cardinality के बारे में या एच की cardinality के even odd होने से group के order के बारे में हम क्या कह सकते है इस question में यह पूछा गया है हमसे ठीक है अगर ग्रूप इवन ओर का हुआ तो फिर एच की कार्डिनालिटी के बारे में हम क्या कह सकते हैं आपने सही कहा है ब्लाद अमिर पुतिन तो करते हैं डिसका जस्ट एक मिनिट का पॉज ले लेते हैं ताकि बांकी बच्चे जो ट्राई कर रहे हैं उनका भी ओपीनियन आ जाए नव्जूत कह रहे हैं ए है चलिए ओप्शन ए को मैं एक्स्प्लेइन करता हूं समय की भी पावन्दी है तो बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं कर सकते तो एन मान लिजिए एवन है हमारा ठीक है एन एवन है तो एन अगर एवन है हमारा तो इसमें एक ओडर का एलिमेंट हमेशा मिलेगा एन एवन है तो दो ओडर का एलिमेंट हमेशा मिलेगा बाई कोची थोरम फर फाइनाइट ग्रूप और ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री ओडर का एलिमेंट मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है ठीक है यही बात होगी ना तीन या तीन से बरे order के किसी खास order का मिलेगा किसी का नहीं मिलेगा ऐसा कुछ हो सकता है वहाँ पर तो देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि यह जो set h मैंने बनाया है तो h में पहली बात x non identity होना चाहिए मतलब यह जो है यह तो h का member नहीं बनने वाला अब आते हैं x 15 हमें power पर identity दे रहा है ठीक है तो अगर मेरे पास x to the power 15 identity है तो इससे क्या imply करेंगे कि order of x divide करेगा 15 को तो order of x क्या हो सकता है 1 हो सकता है 3 हो सकता है 5 हो सकता है और 15 हो सकता है तो एक order का element तो इसे चाहिए नहीं तो इसे चाहिए क्या 3 order का 5 order का या फिर 15 order का element तो अगर 3 order का element आता है तो यह हमेशा even counting के साथ आएगा 5 order का आता है वो भी यह आ भी सकता है नहीं की आ सकता है अगर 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 एन है हमारे पास तो एच की काणिलिटी तो इवन आ रही है अगर 15 गप मतल रही तो फिर होगा क्या या तो तीन या 5 या 15 संग के साथ थाएंगे ठीक है तो n के even होने से h तो अपना even हो गया तो option a तो false हो गया फिर तो जिनका false हो गया या जिन्होंने a बताया था तो वो देख लेंगे कि उन्हें गलती हुई कहां पे थी ठीक है और cardinality of h अगर odd हो जाए तो फिर n even होगा अब h के odd हो जाने से n even हो जाएगा तो h जो है हमारा ये odd होगा h में किस order के element आ सकते हैं h जो है हमारा इसमें xg के वैसे member है जो 15 में power identity देंगे तो ये तो या तो एक order का बनेगा या 3 order का या 5 order का या 15 order का एक order का होना नहीं है तो यह 3 या 5 या 15 order का बनेगा तो चाहे इस order का चाहे इस order का चाहे इस order का चाहे सारा ही यह counting हमेशा क्या रहने वाली है even ही रहने वाली है ठीक है जग प्रशाद गुपता गुड़ीवनी तो एच की cardinality तो even होगी भी नहीं कभी अगर एच और है तो दिन even बोला है तो एच और होने तो दीजिए एच देखेंगे ना और यह क्या हो गया कि अधारी फॉर इंटरॉप्शन देरिजर टेक्निकल इसू एक्शुली झाल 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 एक बार कनफर्म कर दीजिये कि मैं और वीजिबल हूँ क्या फिर स्टार्ट कर लें हम लोग से सन को प्राजक्ता पार्टिल गुड़ीवनिंग ठीक है निखिल ये स्टार्ट कर लेते हैं ठीक है तो अब एक्स्प्रानेशन फिर से स्टार्ट कर लेते हैं ठीक है तो हम अप्सन एक को इनकोर्रेक्ट अलड़ी कर चुके हैं हम लोग है न कि एन जब इवन था हमारा तो एच क्या बन रहा था हमारा इवन बन रहा था चली मैं एक बार फिर से लिख दे रहा हूं कि पहले एच की ही बात कर लूं कि एच में इलिमेंट किस तरह के है कि एक्स बिलोंग्ज टू जिस सच देट एक्स टू इपावर 15 इस नॉट इक्वल इटेंटिटी बट एक्स इट्सच उाइन देटिटी मों एक्स इट्सच उक्व दिवाइड कर रहा है यहां पे 15 को तो एक्स यहां पर 135 and 15 order का हो सकता है one order का नहीं होगा क्योंकि अइडिटी नहीं चाहिए एक्स या तो 3 ओडर का होगा पांच और का होगा या 15 ओडर का होगा और यह हमेशा एवें यह इवन चांटिंग में आएगा यह इवन काउंटिंग में आएगा ठीक है तो एन अगर इवन है हमारे पास तो फिर कि एच जो है वह और हो ऐसा नहीं होगा है हमेशा क्या होने वाला है इवन इवन अभी तो खेर एन इवन पर हम बात कर रहे हैं मेरा आप से यह कहना है कि यह जो करता नहें मैंने किया है कि एक्ष का ट फिप्टीन को डिवाइड करेगा अगर तो group के order का कोई role भी नहीं है, है ना, group का order चाहे जो भी हो, even हो, odd हो, एक order का यहां लेना नहीं और बाकी जो भी आएगा, वो हमेशा even counting में आएगा, ठीक है, तो अगर n even है, then h odd यह हमारा false हो जाएगा, फिर कह रहा है कि h अगर odd है, then n even आएगा, तो h के odd even होने से हमारे इस result को फर्क नहीं पर रहा है, ठीक है, यह even ही रहेगा, तो यह true हो गया हमारा, फिर कह रहा है कि n अगर odd हुआ, तो h even हो जाएगा, even h तो हर हाल में ही हमारा even है, है ना, तो यह true हो गया, अब इसके बाद, h अगर even है, then n हमारा odd हो जाएगा, ओ, sorry, sorry, यहाँ h पे condition लगा के बोला गया है, तो h तो हमारा कभी odd होगा ही नहीं, h तो हमेसा even ही होने वाला है, तो फिर यह हमारा false हो जाएगा, ठीक है, अब कह रहा है कि n अगर odd होगा, then h even होगा, तो h तो हमारा always even है, अब कह रहा है, h even होने से then n क्या हो जाएगा, odd हो ज जाएगा, मतलब h के even होने से, n odd even कुछ भी होता रहेगा, है न, तो यहाँ सिर्फ c number answer होगा, जिसे हम guarantee से true कह सकते हैं, प्रीती रोहिला only c, और जि लोगों के बाकी options थे न, तो वो देख लेंगे कि उन्हें कहां पे confusion हुई है, दिक्कत होगा, तो मुझे बोलेंगे, मैं repeat करूँगा, बट answer क्या होगा, सिर्फ c होगा यहाँ ठीक है, अब same concept के दो question होगा, तो इस तरह के question अगर आते हैं, तो अब आराम से उसे deal करेंगे, अब चलते हैं नई variety पे, मतलब दूसरे question पे, अब क्या कह रहा है, कि let g be a group of order 9, g हमारे पास कितने order का group है, 9 order का group है, and let e denote the identity of g, then which one of the following statements about g can be true, मतलब g अपने पास क्या दिया हुआ है, 9 order का group दिया हुआ है, e जो है, वो group का identity है, तो फिर group के बारे में, इन में से कौन सी बात सही है, ठीक है, कौन सी बात ठीक है, वो बताना है हमें, तो आपसान यह क्या कह रहा है, there exist an element x in g, such that x inverse equal to x, मतलब एक ऐसा element मुझे मिलेगा group में, जो self inverse होगा, b में क्या कह रहा है, कि there exist an element x in g, such that x हमारा non identity होगा, और x square x to the power 5 के बराबर होगा, और next option क्या कह रहा है, कि there exist an element x in g, such that generating set of x, तो यहाँ पर मैं generating set के बारे में बताओं कि अगर a belong करता है, कहाँ पर g में, तो generating set of a क्या होता है, हमेशा subgroup होता है g का, और order of a equal होता है, order of generating set of a के, ठीक है, यह कुछ concept है, जो हम लोग generating set के time पढ़ते हैं, है ना, तो बताइए last option क्या है, कि g is cyclic, तो इन में से कौन सा option true होगा, सब लोग बताइए, फटा-फट से, विकास, maths, BCD, नवजोत option D किसका repeat करने बोल रहे है, पिछले question का क्या, अगर आप पिछले का बोल रहे हैं, तो एक बार फिर से comment box में बता दीजे, मैं कर दूंगा repeat, तो कि जो ही करेंगे, अच्छे से करके जाना है ना, भी, दीपक जी, A, C, ओके, पटा-फट से आंजर करिए, प्रीती रोहिला, ABCD, एक बार electricity का इशू आया यहां पर, और number of student में मुझे कमी नजर आ रही है, तो दोस्त लोग हैं, अगर आपके तो बता दीजे कि भई, फिर से issue solve हो चुका है, दिपांसी, अगरवाल, C, ओके, चलिए आते हैं question के explanation पे, हां, अब देखिए, ग्रुप हमारा कितने order का है, 9 order का है, तो मेरा कहना है, option A के बारे में, कि ग्रुप चाहे 9 order का हो, चाहे कितने भी order का हो, finite, infinite में, countable, uncountable, किसी भी order का हो, matter क्या करता है, ग्रुप के पास identity तो हमेशा ही होगा न, है की नहीं, और ग्रुप के पास अगर identity है, तो identity हमेशा क्या होता है, self-inverse element होता है, तो there exists an element x in g, such that x inverse equal to x, ये बात तो ठीक होता, ग्रुप का order अगर 9 ना भी होता, तो भी ये ठीक होता, है न, तो ये बात तो ठीक है, कि हमेशा एक element मिलेगा, जो self-inverse होगा, और वो element अपना क्या होगा, identity होगा, फिर कहा रहा है कि there exists an element x in g, such that x हमारा identity के बराबर तो नहीं है, लेकिन x square x to the power 5 के बराबर हो जा रहा है, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि एक ऐसा मुझे non-identity element मिलेगा, इस 9 order के group में, कि element का मैं second power करूँ या fifth power करूँ वो क्या होगा, equal हो जाएगा, ठीक है, ओके, तो order of g क्या दिया हुआ है, अपने पास 9 दिया हुआ है, तो 3 किसको divide कर रहा है, order of g को, इसका मतलब there exists x belongs to g such that order of x equal to 3, by Cauchy theorem for finite group, कोई prime number group के order को divide करता है, तो उस order का element मुझे मिलेगा ही मिलेगा, तो x अगर 3 order का element है, तो x cube identity हो जाएगा, अब x cube में मैं x square operate करूँ गा, तो यहाँ identity पे x square operate होगा, x to the power 5 equal to क्या हो जाएगा, x square हो जाएगा, ठीक है, तो एक element तो मिल ही रहा है, ठीक है, तो option b जो है हमारा वो भी true हो जाएगा, अब इसके बाद कहा रहा है कि there exists an element x in g such that generating set of x has order 3, तो मैंने आपको क्या result बताया है, कि कोई भी element अगर group में belong करता है, तो उस element का खुद जितना order होता है, उतनी ही order का वो हमेशा एक cyclic subgroup generate करता है, ठीक है, तो g such that generating set of x has order 3, यहाँ से क्या होगा मुझे, बाई कौची थोरम 3 order के element के मिलने की guarantee हो जाएगी, तो वहाँ से जो x का generating set होगा, वो obviously 3 order का हो जाएगा, तो c number option भी अपना true हो जाएगा, और d number के बारे में बात की जाए, तो एक result है कि group का order अगर हमारा p square होता है, तो g या तो isomorphic to zp square होगा, नहीं तो isomorphic to zp cross zp, basically p square order का group हमेशा क्या होता है, abelian group होता है, ठीके, तो abelian में या तो वो cyclic abelian होगा, या non cyclic abelian होगा, ठीके, तो जी हमारा cyclic हो ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है, तो option a, b, c जो है, one minute, यहाँ पर can be true पूछा है, ठीके, तो can be का मतलब maybe ही होता है, तो उस हिसाब से फिर यह भी true हो जाएगा, अगर guarantee पूछी जाती कि must be true, तो फिर option a, b, c ही true होता, but can be true पूछा गया है, तो ठीक है, अपना d number भी true हो जाएगा, ठीके, अब क्या नवजोद पूछ रहे थे न, हाँ, नवजोद last question के last option के बारे में कह रहे थे, कि अगर मेरा h even होगा, तो देन n odd हो जाएगा, तो मेरा कहना सा नवजोद कि यहाँ पर यह जो set h दिया गया है, h में, एक बार फिर से मैं, बूली हुई बात फिर से बोलना हूँ कि वही concept है, है कि x का power 15 identity होगा, तो x 1, 3, 5 और 15 order का element हो सकता है, भी यहाँ कह रहा है कि x 1 order वाला लेना नहीं है मुझे, तो यह 3, 5 या 15 order का element का collection होगा, यह collection हमेशा ही क्या होने वाला है, even होने वाला है, irrespective of, group हमारा even हो या odd हो, matter नहीं करता, ठीक है, तो h के even होने से, n का even होना, एक देन का मतलब क्या होता है, imply करना, ठीक है, देन का मतलब imply, अगर यह होगा, तब वो होगा, मेरा कहना है कि h का even तो होना n के odd even होने पर depending नहीं कर रहा है आपका, है ना, तो मेरे ख्याल से clear हो गया होगा यह चीज, चली, अब अगले question पर चलते हैं, उसमें तो कोई doubt बचा नहीं होगा, अब class equation, normal subgroup, जो हमारा बहुत important concept है, class equation से ही हम normal subgroup भी, अगर finite group के बारे में बात कर रहे होते हैं, तो identify कर लेते हैं, तो अब यहाँ पर उससे सम्मंदित कुछ question देखते हैं, कि जी हमारे पास कोई finite group है, कितने order का, in order का, ठीक है, रिशव, फाइन किसका कह रहे थे आप, अब यह तो counting पूझा नहीं गया है किसी में, तो लिए देखते हैं, let g be a finite group of order in, then largest possible cardinality of any conjugate class is, अगर मान लिजिए कि group हमारे पास in order का है, finite order का है basically, the largest possible cardinality of any conjugate class, मतलब किसी भी finite group में, किसी conjugate class की cardinality जो है, वो सबसे बरी होगी, तो क्या हो सकती है, question समझ रहे होंगे आप लो, कि group हमारे पास कोई भी finite order का है, matter नहीं करता, अच्छा, तो 940 आसा कह रहे हैं, कि sir, मतलब, ऐसा group exist नहीं करेगा 9 order का, such that cardinality of element of order 2 is 8, one minute, मैं एक बार फिर सापर question को पर हो, कि ऐसा group exist नहीं करेगा 9 order का, such that cardinality of element, करेगा न, अरे, z3 cross z3 जो है, अपने पास, यह क्या है, z3 cross z3 में, sorry, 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 9 order के group की बात कर रहे हैं, हाँ, बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि 9 order का group जो है, उसको तो वैसे भी 2 divide नहीं करता, तो 2 order के element मिलेंगे कैसे, यह तो करने के जुरत भी नहीं है, तो मैं ऐसे ही बह गया था, बस, 9 order का group है, तो 2 तो 9 को divide भी नहीं करता, तो 2 order के element तो वैसे भी नहीं मिलेंगे, वहाँ पर 0 मिलेंगे हैंना, मोना लिशा महापात्रा कह रही है, एन माइनस 1, ठीक है, आंसर करिए रहे, एक ही आंसर आया है अभी तक, आंसर करिए आप लोग, फिर मैं explain करता हूँ, तो फिर interesting लगेगा सुनके, मज़ा आएगा, तो फिर group theory, या फिर जो model जब रहाए, वो अपने आप में काफी interesting subject है, है ना, बस उसे थोड़ा समझ के पढ़ा जाए, चीज़ों को link करके पढ़ा जाए, तो मज़ा आएगा समझ के, अगर exactly आपको नहीं पता चल रहा कि क्या अंसर होगा, तो ठीक है, अभी हमसे SIR का paper नहीं दे रहे हैं, आप अपना opinion बता सकते हैं, कि हाँ सर ऐसा कुछ हो सकता है, दीपक कुमार सिंग कह रहे है, A, C, तो देखिए भई, जहां तक A और C की बात है, यहां पर क्या लिखा हुआ है, largest, तो largest जो है, वो इंगलिस में पढ़ते हैं, यह super relative degree होता है, तो यह हमेशा अकेला होगा, दो चीजें largest नहीं हो सकती, ना, जो लोग C answer कर रहे हैं, उनका answer बिल्कुल सही है, अब बस मैं explain कर दे रहा हूँ, कि वो C answer होगा, तो आखिर क्यूं होगा, ठीक है, नागेंदर कुमार C V कह रहे हैं, D V कह रहे हैं, ओके, ठीक है, अब explanation पर आते हैं, अब इसके, कि order of G मेरा N है, ठीक है, तो N क्या होगा मेरा, या तो, मतलब sorry, N नहीं, मतलब group जो है मेरा, वो क्या हो सकता है, या तो group abelion हो सकता है, या फिर non abelion होता है, ठीक है, वैसे categorization करते हैं, कि cyclic या non cyclic, बट फिलहाल अपना काम चल जाएगा, abelion या फिर non abelion से, अगर group abelion होगा, तो class equation क्या हो जाएगा, उस case में, simply 1 plus 1 plus 1 plus dot dot dot, तो group अगर abelion होता है, तो किसी भी class की cardinality 1 ही होती है, ठीक है, तो इसका मतलब यहां के बारे में हमसे पूछा ही नहीं जा रहा है, largest अगर हम ढूण रहे हैं, तो वो मुझे कभी न कभी non abelion में ही मिलेगा, abelion में तो फिर क्या ही पूछना, है ना, अब आते हैं non abelion में, तो non abelion में, अगर मुझे किसी class की cardinality चाहिए कि maximum कितनी हो सक तो इसका answer कहां छुपा हुआ है, number theory में, कैसे, तो देखिए, n आपके पास कोई natural number है, अब इसके किसी positive divisor की में बात करूंगा, तो n का जो सबसे बरा positive divisor होता है, वो क्या होता है, n itself होता है, ठीके, n का जो सबसे बरा positive divisor होगा, वो क्या होगा, n itself होता है, अब अगर, n मा से जस्ट छोटा positive divisor होगा, वो क्या बनेगा, n by 2 बनेगा, ध्यान से समझेगा, कि n का वैसे तो largest positive divisor, n खुद होता है, वट अगर मैं n को किसी वज़ा से नहीं ले पा रहा हूं, और n मेरा even है, तो तो जो largest positive divisor होगा, वो क्या होगा, n upon 2 होगा, ठीके, simple है, n किसी, n को 1 से divide कर या नहीं, तो फिर 2 ही से आप divide करेंगे, और क्या ही करेंगे, ठीक है, और n अगर मेरा odd होता है, n अगर मेरा odd होगा, तो फिर इसके जो divisor होंगे, वो क्या हो जाएंगे, n by 2 से छोटे हो जाएंगे, मतलब d अगर divide करता है, तो d less than n by 2 हो जाएगा, इस बात को, यह number theory का simple concept है, इसका group theory से कोई लेना देना नहीं है, मैं आप से क्या कह रहा हूँ, n या तो even होगा, या odd होगा, natural number की बात करें, तो n के अलावे, अगर मैं कोई divisor ढूंड रहा हूँ, तो n अगर even होगा, तो उसके अलावे, जो largest divisor होगा, वो n upon 2 होगा, और n अगर odd हुआ, तो जो largest divisor होगा, वो n y 2 से भी थोटा होगा, है ना, इस बात को agree करते हैं कि नहीं करते हैं, फिर आएंगे यहाँ पे, क्या हुआ, बोल क्यूं नहीं रहे हैं, इस बात को agree कर रहे हैं, तो फिर कोई technical issue आया गया, हम इन्सान ही रहे हैं आप लोगों के, इधर गया, चलिए, तो अगर इस बात को agree करते हैं, तो अब आते हैं question पे, question क्या पूछ रहा है, the largest possible cardinality of any conjugate class, तो हम लोग क्या पढ़ते हैं, कि जो conjugate class की cardinality होती है, वो क्या करता है, हमेशा group के order को divide करता है, हम क्या concept पढ़ते हैं, कि x belongs to g, then class of x का, मतलब मैं conjugate class of x की बात कर रहा हूं, cardinality of conjugate class of x किसको divide करेगा, group के order को divide करेगा, हमेशा divide करेगा, तो अब देखिए, मुझे यहाँ पे conjugate class की cardinality के बारे में बात करनी है, तो जो भी conjugate class का cardinality बनेगा, वो group के order का divisor ही बनेगा ना, मतलब इनका divisor ही बनने वाला है, ठीक है, बिल्कुल, cardinality of any conjugate class must divide, अगर हम finite के केस में बात कर रहे हैं, तब, ठीक है, तो अब क्या है यहाँ पे, कि abelian के केस में तो largest वैसे भी मुझे नहीं मिलना है, अब मैं ढूंड रहा हूँ non abelian के केस में, तो देखिए, center में कम से कम एक element identity तो जाएगा ही, यह बनेगा class of identity, अब class equation जो मुझे लिखना है न, वो one plus something होगा, one के बाद कुछ और time one आ सकता है, नहीं आ सकता है, matter नहीं करता, लेकिन class of identity में तो हमेशा एक ही element होगा, तो अब जो class मेरे पास आगे चलके बनने वाला है, उस class में exactly an element तो कभी नहीं हो सकते, क्योंकि एक element identity के class में जा चुका है, तो अब मतलब अब जो class बनेगा, वो n cardinality का नहीं बनेगा, तो और class cardinality इनको divide करती है, तो n से छोटा जो n का divisor होगा, वो क्या होगा, या तो n by 2 होगा, और नहीं तो n by 2 से भी थोड़ा सा छोटा होगा, तो जो maximum possible होगा, वो यहां से क्या आ जाएगा, greatest integer of n by 2, तो n by 2 खुद n से छोटा highest हो जाएगा, और नहीं, तो फिर आप n में से simply 1 minus करेंगे, तो n अगर odd है, तो 1 minus करने पर even आ जाएगा, फिर 2 से divide कर दीजिए, तो वो वहाँ पर कुछ possible हो पाएगा, तो अबा नाज, तो यह clear होगा सब लोगों को, मेरे ख्याल से किनी को कोई डाउट नहीं होगा, तो largest जो possible है, वो n by 2 का greatest integer possible है, वो odd वाले case के लिए हमें greatest integer लगाना पड़ता है, तो c number answer हो गया हमारा, चलते है next question पे, इनमें किनी को कोई डाउट होगा, तो बोलेंगे, मैं repeat कर दूँँगा, अब question क्या कह रहा है, कि जी हमारे पास क्या है, कोई non-abalian group है, ठीक है, कितने order का, 343 order का, then number of conjugacy class of cardinality 7R, 7 cardinality वाले conjugate class कितने होंगे, अगर मेरे पास group 343 order का, non-abalian group है, अगर 343 order का, non-abalian group है मेरे पास, तो फिर, number of conjugacy class, जो कि 7 cardinality के होंगे, वो कितने होंगे, हाँ, जी, questions तमझ गए हैं सब लोग, group का order 343 है, तो उसमें 7 cardinality के class कितने मिलेंगे, जब हम उसका class equation लिख रहे होंगे, 343 order के group का, अगर हम class equation लिखेंगे, तो उसमें 7 cardinality के, कितने class होंगे, दिपांसी अगरवाल कह रहे हैं, option C, उके, बाकी लोग भी फटा-फट कमेंट करेंगे, आंसर बताइए, तो फिर explain करते हैं इसे, प्राजक्ता पार्टिल C, सब लोगों का C आ रहे हैं, मतलब है न, तो basically क्या होता है, कि ये क्या है हमारा 7 cube order का group है, ठीक है, तो order of G, अगर मेरे पास P cube होता है, और G क्या हो जाए हमारा non abelian, तो फिर class equation जो हम लिखते हैं, वो क्या लिखते हैं, class equation cardinality of G, जो कि क्या है हमारा P cube, तो वो हो जाता है हमारा कैसे, 1 plus 1 plus dot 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 plus 1, how many times, P times, बाकी जो class होते हैं, वो P, P, P cardinality के बनते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे P element already use हो चुके हैं, तो P cube में से P element use हो चुके हैं, तो बचे मेरे पास P Q minus P element, और हर class P P cardinality का है, तो divide करने पे क्या आ जाएगा, P square minus 1 times, 49 minus 1, 48 times, तो C जिन लोगों ने भी answer किया है, बिल्कुल सही है, सब लोगों ने सही answer किया है, मतलब इस concept में कोई समस्या नहीं है, तो चलते हैं अगले question पे, अब question क्या है, कि number of elements commute with sigma is equals to 124 into 345 in S6, one sort में मेरा target क्या है, मैं क्या करवा रहा हूं, जो भी important concept है, उसको चू के निकल रहा है हम लोग, मतलब एक बारी, एक sort duration, दो तिन घंटे के duration में उसको recall कर ले रहे हैं, अपना target वही है, वही कर रहे हैं, आज बिल्कुल, P square minus 149 minus 148, बहुत बढ़िया, अब इसके बारे में बताईए, अब इसमें sigma जो दिया गया है, मुझे लग रहा है कि कुछ student धोखा खा सकते हैं, कुछ लोग धोखा नहीं खाएंगे, इस question में थोड़ा सा धोखा चिपा हुआ है, तो देखते हैं कि क्या answer करते हैं आप लोग, number of elements commute with sigma is equal to 124 into 345 in S6, तो धोखा नहीं खाना है और answer बताना है, हमें S6 में उन elements की counting मुझे बतानी है, जो की इस sigma के साथ commute कर रहा है, calculate करिए और बताईए फटाफट से, पारूल D कह रहे हैं, अच्छा, ओके, पारूल D कह रहे हैं, और रितू यादव, सौरब यादव भी option D कह रहे हैं, ओके, ओके, तो जो लोग option D कह रहे हैं, जैसे पारूल ने D कहा है, या फिर सौरब ने D कहा है, या फिर अन्तिमा ने D कहा है, तो मेरा ये कहना है, कि आप दुनिया का कोई group उठा लिजिए, ये cyclic, non-cyclic, abelion, non-abelion matter नहीं करता, अगर कोई element A बिलॉंग करता है group में, तो आप मुझे बताइए कि क्या ये A के साथ commute नहीं करेगा, तो A.A क्या आ जाएगा, अपना A square, इसको फिर से लिख देंगे, A.A, commute तो करी गया ये के साथ, तो किसी element के साथ, बांकी कोई दूसरा commute करे ना करे, वो खुद तो commute करेगा, है की नहीं, तो फिर D number answer तो संभव नहीं है, है ना, कि वैसे element की संख्या, उनसकी counting, जो किसी खास element से commute करे, कोई दूसरा करे ना करे, वो विचारा खुद तो खुद के साथ commute करे लेगा, है ना, तो D तो बिल्कुल नहीं होगा, है ना, और बांकी तो बहुत सारे लोगों ने करा है, वैशाली, A, अन्तिमा, D, डी नहीं होगा, अन्तिमा, अब एक बार देख लीजिए, आसा, A, विनांदा, दीपक, और अगनी दिप्तो भट्टा चारे, A, आप देखिए, आसा, जैसे आप बोलेंगे, तो बोलने से बात से बात निकलती है, फिर आप कहा रहे है, इटसेल्फ एंड आइडेंटिटी, लेकिन यहाँ पे, मैंने क्या बोला है, A कोई भी ऐलिमेंट है, A अगर खुद आइडेंटिटी हो गया, तो इटसेल्फ भी वही है, आइडेंटिटी भी वही है, इसलिए मैंने खुद के साथ कम्यूट करेगा, यह बोल के छोड़ दिया है, अगर मैं नॉन आइडेंटिटी एलिमेंट बोल रहा होता, तब जाकर के होता कि वो एलिमेंट और क्या बोलते हैं, उसका आइडेंटिटी, यह दो हो जाते, ठीक है, हाँ दीपक, यही जो मैं धोखा की बात कर रहा था ना, दीपक वही है, कि यह साइकल डिसजॉइंट नहीं है अभी, एक्च्छल में कभी भी किसी भी ग्रूप के बारे में पूछा जाए, कि कोई एलिमेंट दे दिया, और उससे कितने एलिमेंट कम्यूट करेंगे, तो उसका मतलब होता है, कि उस एलिमेंट के नॉर्मलाइजर का ओर्डर निकालना, ठीक है, नॉर्मलाइजर ओफ ए का क्या डेफिनिशन होता है, मतलब ग्रूप के वैसे एलिमेंट का कलेक्शन, जो कि इस एलिमेंट ए के साथ कम्यूट कर रहा है, ठीक है, तो नॉर्मलाइजर का ओर्डर बिसिकली निकालना है आपको, तो हम लोग क्या पढ़ते हैं, काडिनालिटी ओफ क्लास ओफ ए, अगर मैं फाइनाइट ग्रूप में बात कर रहा हूँ, डिविजन वाला भाग वाला काम वहीं होता है, तो काडिनालिटी ओफ क्लास ओफ ए क्या हो जाएगा, ओर्डर ओफ जी अपॉन ओडर ओफ नॉर्मलाइजर ओफ ए, यह फर्मूला यूज करते हैं, क्लास की काडिनालिटी निकालने के लिए, तो यहाँ से क्या जाएगा, ओर्डर ओफ नॉर्मलाइजर ओफ ए, इस इक्वल्स टू ओडर ओफ जी अपॉन काडिनालिटी ओफ फ लास ओफ ए, इसी को यूज करके इसको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है, तो पहले तो सिगमा, सिगमा को सिंप्लिफाई करते हैं, अब आम तोर पे कोई यहाँ पे left to right कैलकुलेट करते होंगे, कोई right to left करते होंगे, मैं आम तोर पे left to right calculate करता हूँ ठीक है तो start करते हैं 1 की mapping यहाँ 2 पे हो रही है और यहाँ पे 2 की mapping 2 पे ही हो रही है मतलब 1 की mapping 2 हो जाएगी यहाँ पे 2 की mapping 4 हो रही है और यहाँ पे 4 की mapping 5 हो रही है मतलब 2 की mapping क्या हो गई 5 हो गई अब यहां पे 5 self map है और यहां 5 की mapping 3 है तो 5 की mapping क्या हो गई 3 हो गई अब यहां पे 3 की mapping 3 है और यहां 3 की mapping 4 है तो मतलब यहां 3 की mapping 4 हो जाएगी अब यहां पे 4 की mapping 1 है और यहां 1 self map मतलब cycle हमारा close हो जाएगा तो 1, 2, 3, 4, 5 basically यहां पे आ गए अब मेरे पास बचा क्या 6 तो तो नहीं दिख रहा है वो क्या है अपना 6 है ठीक है तो इसका cycle decomposition क्या हुआ 5,1 या 1,5 जो भी लिखना है आपको तो normalizer of sigma अगर हम निकालें तो क्या हो जाएगा order of G upon cardinality of class of A तो इस element की class में कितने element आएंगे तो कई सारे results यहाँ पर use हो रहा है तो SN का अगर हम कोई sigma pick करते हैं तो उस sigma के conjugate class में exactly उतने ही element आते हैं जितने की उस cycle decomposition वाले element होते हैं तो normalizer निकालने का सीधा formula है वो मैं लिख रहा हूं वो कहां से आता है वो भी सिंप्ली 1 to the power 1 into factorial 1 और into ये 5 लेंद का cycle है एक ही बार आया है 5 to the power 1 into factorial 1 तो basically 1 into 5 ये क्या आ जाएगा 5 आ जाएगा ठीक है तो बहुत सारे लोगों का a या फिर 5 answer आया है बिल्कुल सही है ठीक है तो actual में क्या है कि हमारे पास group का order तो factorial n होता है और upon यहां पर क्या करना होता है हमें cardinality of class of a लिखना होता है तो किसी खास cycle decomposition वाले कितने element होते हैं उसके लिए कौन सा formula यूज करते हैं 1 to the power alpha 1 2 to the power और alpha 2 डॉट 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 फैक्टोरियल अलफा वन फैक्टोरियल फैक्टोरियल फाटू यह दोनों cancel हो जाता है और यह उपर आ जाता है तो कुल मिला कि यही अपना नॉर्मालाइजर का आएगा उसका cycle decomposition बिल्कुल सेम होगा order बिल्कुल सेम होगा आप अभी देखे होंगे मेरे पास जो element आया उसका cycle decomposition 1,5 या 5,1 है आप जो लाए होंगे उसमें भी cycle decomposition वही आया होगा तो matter नहीं करता कि आप left to right करते है या right to left matter क्या करता है कि आपने कोई भी calculation शुरू किया तो सबसे starting में first line में आपने जो calculation करी है वही calculation लास्ट लाइन तक आपको लेकर जाना है ठीक है तो फिर कोई समस्या नहीं होगी अब left to right कर रहे है बीच में का right to left चले आए तो समस्या हो जाएगी हाँ जी अब आते हैं next question पर next question क्या कह रहा है कि f हमारा s5 का member है और f की value क्या है 12 into 34 आखिर s5 में होते क्या है पांच element वाले set से पांच element वाले set पे one one on two functions का ही तो collection होता है उसमें से एक function अपने ले लिया क्या हुआ 12 into 34 देन नंबर आफ पर पर्मुटेशन विचार conjugate to f इस concept पे तो अभी ही बात किये हैं कि किसी element से conjugate कितने element होते हैं exactly उतने ही element होते हैं जिनका की cycle decomposition उसी की element के जैसा होगा तो सेम साइकल decomposition वाले element की कांटिंग का फर्मूला है जो अभी जस्ट मैंने लिखा था अब आपको उस फर्मूला को लगाना है और आंसर find out करना है कि चंद्रकांत गुड़ इवनिंग कि चलिए चंद्रकांत आ गये हैं तो question सामने है कि कुश्चन से स्वागत किया जा रहा है आपका बताईए अच्ट कर अच्ट कर लोग का भी आ रहा है मतलब ठीक ही निकाल ली होंगे फिर कि एक बार फिर भी इस्ट फॉर्मालिटी मैं कल्कुलेट कर लूँ यहां पर दिखे वन टू थ्री फॉर फाइब नहीं दिख रहा है तो वन टू दी पावर वन वन लिन्थ का साइकल एक ही आया है इंटू फैक्टोरील वन इंटू दो लिन्थ का साइकल दो बार आया है तो ऐस्या होगा आपना यह फ्ई फॉर थ्री टू वन होल अपॉन वन इन्टू 4 इंटु टू 15 ठीक है बहुत अच्छे अब चलते हैं आगले कोश्चन पर अब एक सेट मुझे है क्या दिया हुआ है रॉमित सेन गुपता नहीं नहीं होगा ए होगा हमने भी कैलकुलेट किया ना वाफिया खान भी नमन प्रकास राय डी तोबा नाज डी ओके नमन प्रकास डी ठीक है थोड़ा सा थोड़ा सा टाइम लेते हैं ताकि बांके लोग भी रिप्लाई कर पाएं देन देखते हैं क्या रहा है कि let h is equal to e, a मतलब h एक सेट है जिसमें दो इलिमेंट है एक आइडेंटिटी है और एक a है वी दा ओनली सब ग्रूप ऑफ और टू मतलब h जो दिया हुआ है अपने पास सब ग्रूप दिया हुआ है जी का मतलब यह किसके आईसो मॉर्फिक है जेट टू के आई इसो मॉर्फिक है और h में एलिमेंट कौन-कौन है आइडेंटिटी ए तो मतलब यहां से क्या आ गया कि order of a क्या हो जाएगा तू हो जाएगा तो यह दो ओर्डर का एलिमेंट है यहां पर यह जेट टू बना रहा है अब बीद ओनली सब ग्रूप ऑफ और टू तो पहली च रहा है तो इसमें क्या है मैं क्या करता हूँ जी को जटू ही ले लेता हूं तो क्लास इक्वेशन क्या लिखेंगे class equation हो जाएगा cardinality of z2 जो कि हो जाएगा 1 plus 1 यह हो जाएगा class of identity यह हो जाएगा class of a तो यहाँ पे a कहां का member हो गया center में भी लॉंग कर गया a को center में जाने के लिए g का non-abalian होना जरूरी नहीं है ठीक है option a हमारा discard हो गया अब कह रहा है कि a center में जाएगा सिर्फ और सिर्फ g या तो abalian होगा या cyclic होगा तो g को आप क्या करिए q8 ले लीजिए आप जानते होंगे q8 के पास दो order का एक ही subgroup होता है minus 1 और 1 तो अब q8 का जब आप class equation लिखेंगे तो class equation क्या होता है 1 plus 1 plus 2 2 plus 2 यह हमारा class of identity और यह identity का मतलब 1 और यह class of minus 1 जरूरी नहीं है कि abalian या cyclic होगा तभी element center में जाएगा ऐसे भी जा सकता है अब आते हैं last option पे यह जो element a है ना यह center में जाएगा मतलब b और c का तक आउंटर example होई गया अब d पे आप लोगा answer बिल्कुल सही है जिनका भी answer d था और जिनका answer d नहीं था वो देख लेंगे कि क्यों गिलत हो रहा है उनका अब a center में जाएगा for each finite group g ठीक है class equation की बात हम तभी करते हैं जब group हमारा finite होता है class equation of g जब हम लिख रहा होंगे या फिर simply class equation को छोड़ीए ऐसे भी हो जाएगा यह class of a जब आप लिख रहे होंगे न तो a की class में a हमेशा ही आएगा क्योंकि conjugacy का जो relation होता है वो equivalence relation होता है तो उसमें सबसे पहले हम reflexive proof करते हैं कोई element खुद से related तो होगा ही होगा तो a की class में a हमेशा आएगा अब मान लिजिए कि कोई b भी आता है आगे कोई आए ना आए मान लिजिए कि a की class में जो है b आ गया तो यहां से क्या imply हो जाएगा कि order of a equal to order of b मतलब हम proof करते हैं पढ़ने के दौरान कि अगर कोई दो element conjugate होते हैं उनका order आपस में क्या होता है बराबर होता है अब a के अलाबे जैसे ही कोई b आएगा a का order b के बराबर हो जाएगा लेकिन हमारे question में दिया हुआ है कि यह जो है ना h यह दो order का unique subgroup है तो दो order के हमें किसी भी group में उतनी ही subgroup मिलते हैं जितने दो order के element होते हैं ठीक है जिसका मतलब दो order का एक ही element मिला होगा तभी दो order का एक ही subgroup मुझे मिला है आगे किसी के लिए भी contradiction आ जाएगा तो a की class में a ही आ जाएगा तो फिर क्या होता है कि a belongs to g is self conjugate self conjugate element का क्या मतलब होता है जिसकी class में वो element इकलौता आए खुद ही आए self conjugate if and only if a कहां बिलॉंग कर जाए center of g में अंतिमा कह रही है कि previous question repeat करिए चलिए इसको conclude करते हैं फिर previous पर चलेंगे इसमें कोई समस्या नहीं होगी ये d number answer होगा हमने इसे proof कर लिया है अब आते हैं previous question पर हाँ जी तो इसमें क्या था कि हमें वैसे elements की counting करनी थी s5 में जो कि इस element के साथ conjugate हों तो result क्या होता है हमारा कि sigma and tau belongs to sn such that sigma is conjugate to tau if and only if cycle decomposition of sigma is equals to cycle decomposition of tau ठीक है मतलब कोई दो element conjugate होते हैं if and only if दोनों का cycle decomposition same हो और अगर cycle decomposition same होने पर conjugate होने का क्या मतलब हुआ अगर आपको किसी element से कितने element conjugate है ये count करना है तो simply उसके cycle decomposition में कितने element आएंगे ये निकाल देज़े अपने अंसर ये तो element का order find करते हैं ये ये फार्मूला हम कभी यूज करते हैं कि उस particular cycle decomposition के कितने element है ये count करने के लिए अब cycle decomposition same होता है element का तो order भी तो same होता है न ये अलग बात है कि s n में order same होने का मतलब cycle decomposition same होना नहीं होता जैसे 1 2 into 3 4 भी हमारा दो order का element है और 1 2 भी दो order का ही element है ठीक है तो ये जो फार्मूला है ये फार्मूला किसीज के लिए यूज करते हैं same cycle decomposition वाले कितने element होंगे उस s n में उसे count करने के लिए और same cycle decomposition के जतने element होंगे वही बस आपस में conjugate होंगे इसलिए इस फार्मूला को हमने यहां पर यूज किया आजी अंतिमा समझ आया या फिर आप जो question कह रहे हैं थे वो मुझे तक पहुंचा कभी भी आपको s n का कोई element दे दे और पूछे किस element से conjugate कितने element होंगे तो simple सा काम है उस element का cycle decomposition क्या है वो देखिए और उस cycle decomposition के कितने element होते हैं वो निकालने का यह formula है लगाई और निकाल लिए अब आते हैं अगले question पर अजी अब इस question का answer करना है which of the following statement is are correct any abelian group with no proper normal subgroup is of order p ठीक है any abelian group with no proper normal subgroup is of order p ध्यान से पढ़ियेगा question को और अच्छे से normal subgroup और फिर है कि every infinite group has proper subgroup देखिए मैं question के माध्यम से concept भी सिखाने की कोशिस कर रहा हूं तो आप लोग को simple group का definition याद होगा क्योंकि अब तो तो मतलब जहां पर कह रहा है कि group के पास कोई भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप नहीं होगा मतलब वो simple group के concept को पूछना चाहा रहा है आप अब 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 पताए फटाफट से answer करिए अच्छा ओके ओके नमन प्रकास ठीक है जो confusion है ना कि commute करने वाले element को count करना और कितने element conjugate होंगे उसे count करना हां बिल्कुल वो दो अलग चीजे हैं दो conjugate element जरूरी नहीं है कि आप असमें conjugate करें conjugate हो या फिर दो element conjugate है इसका मतलब यह नहीं है कि वो conjugate होंगे ठीक है तो मैं ठीक है मैं यहां साइड में लिखता हूँ जब हम normalizer of sigma निकाल रहे होते हैं मतलब order of normalizer of sigma उस समय कितने element sigma से commute कर रहे होंगे वो निकाल रहे होंगे ठीक है उस समय है 1 to the power alpha 1 2 to the power alpha 2 dot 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 फिर factorial alpha 1 factorial alpha 2 इस तरीके से हम लिखेंगे ठीक है और जब cardinality of class of sigma निकालना हो तो यह exactly equal होगा number of elements in sn conjugate to sorry यह तो होगा ही which is equals to number of elements with same cycle decomposition same cycle decomposition as sigma ठीक है यह चीज़ है अब ब्लादेमिर एडी 940 ए एंडी तोबा ए इस ट्रू दीपक कुमार एबी सी उज्वल ए एंड भी मतलब इस question में जो धोखा छिपा हुआ था आप लोग धोखा खा चुके हैं एक बार फिर से ट्राइ करिए इस question में भी एक धोखा था एक question में होता है क्या है concept तो वह हैं अपने पास कोई नया ग्रूप थेओरी तो डिफाइन नहीं करते उनके concept को बस आपस में उल्जाये रहते हैं हम लोग है ना और नए questions बनाते रहते हैं तो इस question में जो धोखा छिपा हुआ है धोखा खा चुके हैं which of the following statements is or are correct यहां है any abelian group with no proper normal subgroup is order P अब मैं यहां पर जितने लोगों ने answer किया है अभी तक उसमें से 99% लोगों के answer में जो options है उन options का अगर मैं intersection निकालूँ तो सबका answer यह जरूर है और यह हमारा true नहीं है क्यों पता है चले देखिए आप सबसे पहला group क्या पढ़ेंगे आप एक order का ही group बनाएंगे ना जेडवन देख लिजिए जेडवन के पास जेडवन cyclic group है तो इसके सारे subgroup normal है तो proper normal subgroup थो रही है इसके पास जो subgroup normal है itself वो तो improper है ना इसके पास कोई proper normal subgroup नहीं है और यह P order का भी नहीं है क्या कह रहा था any abelian group with no proper normal subgroup is of order P मतलब कोई भी ऐसा abelian group है जिसके पास proper normal subgroup नहीं है तो वो prime order का होगा तो counter example तो मिल गया ना हमें हाँ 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 एनी abelian group बोला है इसलिए तो मैं भी कह रहा हूँ ना कि आप कोई abelian group ले लो जिसमें की proper normal subgroup नहीं है तो वो prime order का होगा तो मैंने counter example दे दिया ना कि मेरे पास एक abelian group है जिसके पास proper normal subgroup नहीं है और prime order का भी नहीं है वो तो दोखा option a में था चलिए अब फिर बाकी options पे आते हैं बाकी भी ठीक ठाक options ही है अब there exists infinite group with no proper normal subgroup देखे infinite group with no proper normal subgroup बोल कर यह क्या पूछना चाहरा है कि क्या मेरे पास एक infinite group है जो कि simple है क्योंकि अगर no proper normal subgroup है तो simple की ही तो बात कर रहा है तो simple सी बात है अगर आपको लगता है या आपने पढ़ा है कि ऐसा कोई infinite group है जो simple है तो फिर ठीक है वो यहां पर example बनेगा देर एक जिस्ट पूछ रहा है एक भी मिल गया तो काम चल जाएगा अपना अगर ऐसा कोई infinite group नहीं है जो simple है तो फिर यह option गलत हो जाएगा तो apart from this question हमारा question क्या है कि क्या आप ऐसे किसी group के बारे में जानते हैं जो infinite order का है और वो simple group है और example नहीं हो पाएगा मेडम मेडम सर पता नहीं क्या है बट हाँ यस तो कि हम abelian group ले रहे ना तो abelian group में क्या होता है कि lagranche theorem का converse true हो जाता है ठीक है lagranche theorem क्या कहता है कि सब group का order group के order को डिवाइड करेगा और lagranche साहाब का converse क्या हो जाएगा कि अगर कोई number group के order को divide करता है तो उस order का subgroup मिल जाएगा ठीक है तो finite abelian group के लिए जो है आपका लग्रांज का कनवर्स जो है वो हमेशा ट्रू हो जाएगा बिल्कुल ऑल्टर्नेटिंग ग्रूप आफ इन फाइनाइट और जब हम SN के बारे में पढ़ते हैं तो हमें क्या बताया जाता है कि AN with n greater than equal to 5 यह क्या होता है अपना simple होता है तो ऐसा कर लीजिए कि n की जगह पे क्या करिए सेट आफ नाचुरल नंबर रख दीजिए तो आखिर इसकी काटनलिटी अलिफ नॉट होती है तो पांच इस सिद बरी या बराबर ही तो है है ना तो क्या हो जाएगा यह एक एक्जामपल मिल जाएगा आपको इन्फाइनाइट ओर्डर के सिंपल ग्रूप का तो यह बात ठीक है ती में आ जाएए देयर एक्जिस्ट एन इन्फाइनाइट अबेलियन ग्रूप विद नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप तो तो स्री नंबर में क्या पूछ रहा है कि हमारे पास कोई ऐसा इन्फाइनाइट अबेलियन ग्रूप होगा क्या जिसके पास प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप हाँ बिल्कुल जिसके पास प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप नहीं होगा तो देखिए अगर ग्रूप मेरा क्या है इन्फाइनाइट है ठीक है तो इन्फाइनाइट है तो बचारा क्या होगा या तो साइकलिक होगा या फिर नॉन साइकलिक होगा यह होगा न ग्रूप अगर इन्फाइनाइट साइकलिक है तो आईसो मॉर्फिक टू जेड प्लस तो M not equal to 0 और plus minus 1, M को अगर मैं 0 नहीं लूँँगा और plus minus 1 नहीं लूँँगा तो फिर M Z क्या हो जाएगा? सब ग्रूप हो जाएगा Z plus का और कैसा सब ग्रूप होगा? ये proper सब ग्रूप होगा और abelion ग्रूप के सारे सब ग्रूप normal होते हैं तो ये M Z भी normal सब ग्रूप प्रूपर नॉर्मल होगा अगर G हमारा cyclic हुआ infinite में तो मेरे पास प्रूपर नॉर्मल सब ग्रूप मिल जाएगा और अगर ग्रूप मेरा non-cyclic है तो that imply for every A belongs to G generating set of A जो है हमारे पास generating set of A कभी भी किसके equal नहीं होगा G के equal नहीं होगा क्योंकि अगर generating set of A G के बराबर हो गया तो G तो फिर cyclic हो जाएगा हम तो G non-cyclic लेके चल रहे हैं इसका मतलब generating set of A क्या हो जाएगा प्रॉपर सब ग्रूप और abelion का सब ग्रूप है तो normal तो होगा ही तो proper सब ग्रूप प्लस normal तो ग्रूप में दो ही संभाव ना हो सकती थी और दोनों ही case में मेरे पास क्या मिल गया proper normal सब ग्रूप मिल गया तो अगर हमारे पास पूछे कि there exist an infinite abelion ग्रूप ऐसा कोई infinite abelion ग्रूप एक्जिस्ट करेगा क्या जिसके पास कोई भी proper normal सब ग्रूप नहीं होगा तो नहीं भाई ऐसा नहीं हो सकता अप्रूफ कर लिया हमने तो यह बात ठीक नहीं है यह भी ठीक नहीं था इन अबेलियन ग्रूप विद नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप यह है मेरे पास सी नहीं है अब डी में इन फाइनाइट ग्रूप है प्रॉपर सब ग्रूप हर इन फाइनाइट ग्रूप के पास क्या होगा प्रॉपर सब ग्रूप होगा तो आपको क्या करना है या तो नॉर्मल बोला भी नहीं है सिर्फ सब ग्रूप बोला है तो जी अगर इन फाइनाइट होगा तो दो चीज तो A का जो generating set होगा वो क्या होगा proper subgroup ही तो होगा तो proper subgroup तो मिली रहा है ना अब proper की बात करनी है तो A को थोड़ा सा non identity ले लिजे ताकि perfection बना रहे लिखने में तो every infinite group has a proper subgroup तो B and D हमारा answer हो गया ठीक है सब लोगों को अच्छे से समझाया होगा आगे चलते हैं इसमें किनी को कोई doubt हो कहीं पर तो पूछ सकते हैं और एक student थी तौबा ना जहां तो वो है कि अगा जड़वन के अलावे कोई चाहिए तो वो आपको abelion के case में नहीं मिल पाएगा ना लागरांज का canvars true हो जाएगा वहाँ पर अब ग्रुप अपना क्या है dn है order of dn क्या है अपना 2n है ठीक है है तो एच जो है वह अलफा से generate किया हुआ सब ग्रुप है मतलब अलफा dn का कोई member है देखिए कि हर teacher के पढ़ाने का अपना तरीका होता है मैं dn explain करता हूं तो कुछ इस तरीके से करता हूं अलफा alpha square alpha to the power n equal to identity beta alpha beta alpha square beta dot dot alpha to the power n minus 1 dot beta यह सारे अपने rotation है और इधर वाले यह सारे reflection है तो यह हमारा dn है अब यहां पर है जो है वह alpha से generate किया हुआ है और इस alpha को इस alpha से आप directly relate मत करिएगा यहां पर कुछ दिया हुआ है information उसके माध्य हम से समझने की कोशिस करिएगा कि जी अगर equal है dn के और h हमारा generated by alpha है वेर alpha is the rotation through 2pi upon n मतलब alpha जो है वो rotation को represent कर रहा है rotation कैसे कर रहा है हम 2pi upon n से कर रहा है for example n की value अगर मैं 4 ले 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 तात्वरी देर के लिए rotation 2pi upon 4 मतलब pi by 2 मतलब 90 degree से हम rotate कर रहे होते हैं तो अब बताना है इस तरीके का सब्सक्राइब ग्रूप है इन और का इच इज नॉट नॉर्मल इंजी यह सा बातें कहीं गई है इसके बारे में तब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ट्रू है हाज बताइए फटा-फट से इसलिए मैंने confusion ना हो इसलिए मैंने dn का structure अपनी तरफ से लिख दिया हुआ है क्या होगा आंसर रितू ए दीपक ए एंड बी वांकी लोग भी बताईए फटा-फट से आंसर कि एक्स्प्लेइन करता हूं मैं इसको हाँ कि निखिल एम जे एबी सी कि अगट एबी तो अब यहां पर मैं एक्स्प्लेइन करता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा वेट तो नहीं कर सकते अब यहां पर मैं एक एक्जामपल देता हूं क्योंकि अभी अब क्लास्रूम तो है नहीं कि सारी चीजों को प्रूफ करने में बैठ जाओं तो जैसे फॉर एक्जामपल आप आप D4 की बात करते हैं ठीक है और मान लिजे अलफा आपका रोटेशन है और कितने डिगरी का है तूपाई अपॉन एन की वैल्यू फॉर तो तूपाई अपॉन फॉर मतलब पाई बाई टू अलफा जो है वह 90 डिगरी से रोटेट हो रहा है तो अलफा को आइडेंटिटी बनने के लिए कितनी बार चक्कर लगाना पड़ेगा मतलब रोटेट करना होगा 90 डिगरी से 90 डिगरी से कितनी बार चार बार रोटेट करना पड़ेगा तब यह आइडेंटिटी बनेगा और उससे पहले नहीं बनेगा मतलब ऑडर ऑफ अलफा क्या हो जाएगा फॉर हो ज जाएगा, alpha हमारा n order का element हो जाएगा, तो alpha अगर n order का element है, तो उससे जो subgroup हम generate करेंगे, definitely single element से generate होने वाला subgroup है, cyclic होगा और generating set of alpha का order alpha के ही order के बराबर होगा, हिस is cyclic subgroup of order n, ये बाद ठीक है, अब इसके बाद h n order का subgroup है और dn में n order का subgroup है, तो मुझे index निकालना है h का g में, ठीक है, तो dn के जो normal subgroup होते हैं, तो इसमें क्या होता है, ये जो alpha का, मतलब ये जो rotation का collection है, ये rotation का पूरा collection किसके isomorphic होता है, जेडेन के isomorphic होता है, ये alpha से generate हुआ है पूरा, तो ये पूरा जेडेन इसका normal subgroup होता है, और जेडेन के जितने subgroup होंगे, वो भी सारे के सारे यहां पर normal हो जाएंगे, ठीक है, जब हम dn पर रहे होते हैं, तो पढ़ते हैं, तो h हमारा normal subgroup है in order का और जी हमारा 2 in order का group है, तो index obviously क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, h normal होगा, तो इसको normal subgroup हम प्रूब भी करते हैं, और वैसे एक result भी use करते हैं, किसी subgroup का index अगर 2 है, तो वो हमेशा normal होता है, तो वहां से हो जाएगा, single element से generated है, तो cyclic तो होगा ही, not normal false हो जाएगा, तो ABC answer है, इवन कुछ students अनूप और नमन ने ABC answer किया भी है, आशा कभी ABC है, अन्तिमा ABC और जिनका BC था वो चेक कर लेंगे, प्रिंसी बास पे ABC, ओके, ठीक है, चलते है next question पे, समझ में आया होगा सब लोगों के, अब इस question को देखते हैं, कि लेट G be a group such that it has exactly one proper subgroup, then choose the incorrect, लेट G be a group such that it has exactly one proper subgroup, then choose the incorrect, जी एक ऐसा group है, जिसके पास exactly one proper subgroup है, तो हमें incorrect choose करना है, यह अच्छा question है, special question है, आपको answer बताना है इसका, कि बढ़िया question है, आंसर बताएं सब लोग, लेट G be a group such that it has exactly one proper subgroup, then choose the incorrect, एक्जाम में यह भी गलती हो जाती है, हमें correct बोलता है, हमें incorrect डूंड लेते हैं, incorrect बोलता है, correct डूंड लेते हैं, पहले तो जब offline होगा करता था, तो लोग pen से mark कर लेते थे, incorrect या correct, अब तो वो भी नहीं रहा, नमन प्रकास A, NKG Classes A, ओके, आने देते हैं, एक आदर मिनट तो वेट करी सकते हैं, अरितू B, दीपक D, ओके, प्रिंसी A, कुछ लोगों के answer आ गये हैं, बाकी लोग भी comment में answer करते रहेंगे, मैं इदर explanation start करता हूँ, ठीक है, जी, कोई भी group है, फिलहाल हमें नहीं पता ये कैसा group है, तो ये क्या हो सकता है, ये एक finite group हो सकता है, ये एक infinite group हो सकता है, ठीक है, ये या तो finite हो सकता है, या फिर, infinite हो सकता है, अगर ये infinite हुआ, तो फिर क्या होगा, या तो ये cyclic होगा, या फिर non-cyclic होगा, ये ही होगा ना, इस concept पर थोरे time पहले हम already बात कर चुके हैं, अभी मैं आपको लिए चलू, आ किया था, इस question में है ना, कि G अगर infinite group है, चाहे वो cyclic होगा, तो यहाँ MZ type का proper subgroup मिलेगा, और M की choices is infinite है, तो infinite proper subgroup मिलेगा, ग्रूप अगर non-cyclic है, तो कोई भी non-identity element ये उठा लीजिए, उससे जो subgroup generate होगा, उप्रॉपर ही होगा हमेशा, तो group अगर infinite हुआ ना, तो आपको हमेशा एक से ज़्यादा proper subgroup मिल जाएंगे, लेकिन हमारा सवाल क्या कह रहा है, कि G के पास exactly one proper subgroup है, तो वो infinite तो कभी नहीं हो सकता, इसे निश्यत रूप से finite बनना परेगा, तो A तो ठीक है, अब रही बात B, C, D की, तो अगर true है, तो या तो proof करें, या फिर अब proof नहीं करना है, तो किसी standard statement के हवाले से बोलेंगे कि देखो, उस statement में ऐसा बोला गया है, तो यह true होगा, पर नहीं तो फिर counter example, every subgroup of G is normal, every subgroup of G is cyclic, G never simple group, तो मैं इसे explain करता हूँ, थोड़ा patience रखिएगा, दो तीन मिनिट लगेगा explain करने में, अच्छे से समझेगा, ठीक है, तो अगर group हमारा finite order का है, तो दो बातें हो सकती है, order of group हमारा one हो सकता है, order of group मेरा prime हो सकता है, और order of group, पी to the power, या फिर ऐसा रखता हूँ मैं, कि order of group क्या हो सकता है, composite हो सकता है, ठीक है, ध्यान से समझेगा, एक दो मिनिट लगेगा explain करने में, तो हर बढ़ाईएगा नहीं, आराम से समझेगा, कि group अगर finite है, तो एक order का हो सकता है, तो एक order के group के पास, तो proper subgroup होता ही नहीं है, तो इसका मतलब एक order वाले की संभावना खतम हो गई, अब group हमारा P order का हो सकता है, P order का होगा, तो क्या होगा, P order का group हमेशा cyclic होता है, तो उसके पास या तो एक order का सब group मिलेगा नहीं तो P order का तो एक order का trivial होगा वो भी improper है और P order का खुद हो जाएगा वो भी improper है तो चलो ये वाला case तो पास कर गया हमारे exam को अब इस वाले में क्या संभावना है group अगर मेरा composite order का हुआ तो कैसा होगा तो अध्यान से समझेगा अगर मान लिजे कि order of group क्या हो जाए composite हो जाए तो composite नंबर दो तरह का होता है या तो P to the power N type का होगा जहाँ N की value greater than 1 होगी तो composite नंबर या एक ही प्राइम का एक से बरे पावर वाला होता है और नहीं तो इस तरह का होगा P1 to the power N1 P2 to the power N2 dot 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 pk to the power NK कोई भी नचुरल नंबर क्या हो सकता है या तो 1 होगा प्राइम की power में सिंगल प्राइम की power में होगा नहीं तो more than 1 प्राइम की power के product के format में लिखा जा सकेगा ठीक है तो अब यहाँ पे अगर group का order मैं for example P2 ले लूँ P3 ले लूँ P4 ले लूँ और डॉट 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 तो P2 order के group को P divide करेगा ठीक है तो P divide करेगा अच्छा है इस तरह से लिजिए कि P2 order का group या तो आपका ZP2 हो सकता है और नहीं तो ZP cross ZP हो सकता है इस वाले case में आप देखेंगे तो ZP cross Singleton 0 या Singleton 0 cross ZP type का दो अलग-अलग proper subgroup मुझे मिल गया तो यह case discard हो गया अब P3 order में या P4 order में या आगे बढ़ेंगे ना तो यहाँ पे आप पाएंगे कि जो class equation आप लिखेंगे तो उस class equation में जो normalizer class equation के help से जो normalizer आप different element का find करेंगे उस normalizer का order जो है वो P2 order का हो रहा होगा PQ वाले में P4 order के group के normalizer के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पिर कुछ और हो रहा होगा ठीक है तो इन सब में आपको contradiction मिलता चला जाएगा तो single prime की power वाला तो लेना नहीं है और single prime की power अगर नहीं लेंगे तो फिर more than one prime के power के product में जाएंगे तो यहाँ पे फिर P1 divide कर रहा है order of group के तो P1 order का subgroup मिलेगा पी टू डिवाइड कर रहा है order of group को तो P2 order का subgroup मिलेगा तो more than one proper subgroup आपको मिलेगा ठीक है यहाँ यहाँ पे मैं order of G equal to P में टिक किया था यह नहीं होगा यहाँ पे order of G equal to P लेने पे तो proper subgroup मिलेगा ही नहीं न मुझे क्या चाहिए exactly one proper subgroup चाहिए यह अरे भई कहां बाग गए हमें proper subgroup चाहिए ही नहीं तो यह भी तो नहीं होगा ना यह भी हमारा cancel out हो जाएगा तो यह भी नहीं हुआ आगे आते हैं तो जड़ P2 order का जो group होता है वो हमेशा क्या होता है abelion group होता है तो यह तो cyclic abelion होगा या non cyclic abelion non cyclic abelion होगा तो दो proper subgroup मिल जाएंगे contradiction आगे normalizer element के जो बनेंगे ना उससे मेरा contradiction आता चला जाएगा और इधर वाले में दो distinct prime के वज़ा से contradiction आएगा तो एक possibility बची मेरे पास जड़ पी square अब जड़ पी square में एक order का पी order का और पी square order का तो पी square order का खुद है एक order का improper होता है और पी order का subgroup कितना मिलेगा तो cyclic group में किसी भी divisor के order का subgroup मिलता है और exactly one मिलता है तो हमारा जो group बना वो क्या बना जड़ पी square मना कितना खुबसूरत question था ये कि हमने सारे condition को discard कर लिया इन finite में भी सारे finite में भी सबको discard करते करते अपने पास बचा जड़ पी square तो finite order में जड़ पी square बतला पी square order का जो cyclic group होगा न वही एक variety होगी जिसके पास exactly one proper subgroup होगा तो आप देख पा रहे हैं ये क्य साइक्लिक है अब गुरुप तो हमारा cyclic है तो उसके सारे सब गुरुप साइक्लिक भी होंगे और normal भी होंगे क्योंकि वह अब एलियन है साइक्लिक सारे सब गुरुप साइक्लिक से ये वाला true हो जाएगा और जी never simple group जाहिर सी बात है ना आपको एक proper subgroup मिल गया और group abelian ह मतलब proper normal subgroup मिल गया तो group simple कैसे होगा किरन प्रजापती नमस्ते है क्लियर है सब लोगों को तो अपना answer क्या हुआ a b c इन्हीं को कोई डाउट कि इन्हीं को कोई डाउट कि नहीं होना चाहिए है ना कि अब आते हैं अगले कुश्चन की तरह कि विच आप दफ फॉलोइंग इज आर पॉसिबल कि विच आप दफ फॉलोइंग इज आर पॉसिबल अच्छा इन्करेक्ट पूछा था अरे ऐसा क्या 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 सब कर दिया हमने मैं अभी बोल रहा था ना इनकरेक्ट में घरवर होगा मैं नहीं कर दिया तुरवात मतलब हम नहीं कर दी ठीक है हां तो ठीक है तो डी नंबर हो जाएगा मतलब में मेरा मोटो फिलहाल गल्दी तो हुई है आप तक पहुंचाना था कि आज़ी फोगट बिल्कुल डी होगा वह इनकरेक्ट पूछ रहा था ना कि अब आते हैं इस क्वेश्चन पर पताये कौन सब्सक्राइब होगा विच अब फॉलेंग इस और आर पॉसिबल इन में से कौन से पॉसिबल है प्रिंसी कह रहे हैं डी नहीं होगा डी ही तो इनकरेक्ट है तो वही होगा ना इनकरेक्ट पूछा है तो मैंने पहले करेक्ट वाले को टिक कर दिया खाना खा लो सर जी खाएंगे न बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों के लिए जो कुस्टेंस लेकर आए हैं वो करवा के फिर खाते हैं आप लोग भी चलिएगा खाना खाने के लिए हम भी खाएंगे फिलाल पानी तक हम चलाते हैं पानी अभी है कि हार दस बस्ते बस्ते ओबर हो जाएगा एक मिनट अभी क्या तब कह रहे हैं आप लोग नेवर लिखा है ठीक है ठीक है देखता हूँ आँ नेवर आ गया लेट जी बीए ग्रूप सच दैट इट है एग्जाक्ली वन प्रॉपर तब ग्रूप देन चूज दा इनकरेक्ट अरे हाँ जी नेवर सिंपल कह रहा है न कि जी कभी भी सिंपल नहीं होगा तो अगर जी कभी भी तो हमारा ग्रूप क्या मिला है जेट पी स्क्वेर मिला है तो वो तो सिंपल नहीं है ना मतलब वह बात भी ठीक है हाँ जी सभी नेवर पे तो ध्यान ही नहीं गया बताया भी नहीं आप लोगों ने तो यह बात भी तो ठीक है मतलब यह इनको हटा दो फिर हां यह इनको हटा दो क्रेक्ट ढूंड़ना है हमें क्योंकि अभी तो फाइनाइट होगा हमने पूरूफ और सायक्लिक हो गातो इसके हिसाब से बहीं है और नेवर सिंपल यह बात भी ठीक है प्रॉपर तब गुरुप मिलेगा नॉर्मल मिलेगा तो कभी सिंपल भी नहीं होगा तो करेक्ट ढूंडना होगा बिल्कुल थैंक्यू कहां बाजपी जी कि नेवर पर ध्यान दिलाया आपने अगले कुश्चन पर आते हैं कहां अपना कुश्चन हो चुका है कॉंसेप्ट हमें जो समझना है वह आराम से समझ चुके हैं अब ऑप्सन में अब विच आप फॉलिंग इस आर पॉसिबल देयर एग्जिस्ट अग्रूप जी सच दाट जी वाइट जी ट्वेंटीवन नाइ अब अगला देखते हैं यह एक डिक्रीजिंग ओर्डर में चल रहा है एक एक अठाके ठीक है अब प्रिंसी सी अच्छा यहां पे ना देयर एक जिस्ट अग्रूप पूछा है तो जहां पे एक जिस्ट कर गया वो तो ट्रू हो जाएगा आप लोग उसको आंसर भी बता रहे होंगे तो जहां पर ट्रू नहीं बता रहे हैं वहां पर मन में क्या समझ रहे हैं कि ऐसा ग्रूप एक जिस्थी नहीं कर रहा होगा ऐसा ठीक है अनि तु कह रहे हैं बी सी एक आदा और कमेंट आ जाने देते हैं आंसर का तो फिर मैं एक्स्प्लेन करता हूँ पारूल डी तो जहां तक मैं देख पा रहा हूँ यहां पर अभी तक जो कुछ लोगों ने आंसर आचा चलिए बढ़िया यह मुझे नहीं मिल रहा था आफ्सन में कहीं अभी प्राजक्ता ने एक आंसर कर दिया ठीक है तो कहरा है देर एक्जिस्ट अग्रूप जी सच दाट ओडर ऑफ जी अपॉन जट जी ट्वेंटीवन तो देखे, पहली चीज तो यह है कि सेंटर जो होता है वो सिर्फ नहीं इवन सेंटर के जो सबग्रूप होते हैं वो सारे भी ग्रूप के नॉर्मल सबग्रूप होते हैं पहला result यह माइंड में रखना है, तो g by h जो हम quotient group define करते हैं, उसके लिए जरूरी है कि h क्या हो जाए हमारा normal subgroup हो जाए, तो अगर हम चारो option में center की बात कर रहे हैं, तो वो तो हमेशा ही normal होता है, तो g upon h quotient group define कर पाना तो हमेशा ही समभव होगा, ठीक है, तो अब एक result आता है, जिस पर की question repeatedly पूछा गया है, g by zg हमारा cyclic होगा, if and only if g क्या होगा, ठीक है, तो g by zg cyclic होगा, if and only if क्या हो जाएगा, g abelion हो जाएगा, अब इस result से देखें, तो g अगर abelion हो जाएगा, तो if and only if क्या हो जाएगा, g खुद zg के बराबर हो जाएगा, तो फिर यह क्य बन जाएगा, zg upon zg, तो यह isomorphic to क्या हो जाएगा, z1 हो जाएगा, result क्या है, कि g by zg cyclic होगा, if and only if g abelion होगा, if and only if g equal to zg हो जाएगा, और जैसे ही g zg के बराबर होगा, zg upon zg, z1 के isomorphic हो जाएगा, मतलब यहाँ पर हर जगा, क्या नजर आने लग जाएगा, one नजर आन zg जो है, वो cyclic तो कभी नहीं होगा, यह यहाँ से conclude करते हैं इस result से, तो जो भी g by zg का order दिया गया है न, अगर वो non cyclic का order होना possible है, तो संभावना बनती है कि हम ऐसा कुछ कर पाएंगे, ठीक है, आदी उत्तरा खंडी, नमस्ते, यह कह रहे हैं आप, ओके, आता हूँ मैं order of dn क्या है, to n है, ठीक है, और order of center of dn क्या होता है, यह आप लोग बताएंगे, मुझे ठीक है, बता देंगे, तो बहुत अच्छा, और नहीं तो कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा, बट आप लोग उसे expect कर रहा हूँ, dn के center में कितने element होते हैं, बताए फटा-फट से, आ ज्यादा enjoy करेंगे group theory, या कुई भी subject को even, अन्तिमा कह रहे हैं, a, b, d, वो ठीक है, आप मुझे बताएंगे, dn के center में कितने element होते हैं, dn के center में depends on n, बड़ा diplomatic answer कर आपने, चलिए, n even हो जाए, n odd हो जाए, हाँ, जी, one if odd, odd के case में one हो जाएगा, और even के case में two हो जाएगा, है न, हाँ, तो अब answer बिल्कुल सही है, ठीक है, तो n even होगा, तो 2 होगा center में element और n odd होगा, तो one element होगा, अब आप देखिए, dn upon center of dn की में बात करूँ, तो n को अगर मैं even लेता हूँ, तो dn upon center of dn, तो ये कितने order का, sorry, n even अगर मैं ना भी लूँ, या फिर चलो ले लेता हूँ, ठीक रहेगा, n अगर मैं even ले लेता हूँ, तो उस समय dn upon center of dn किसके isomorphic होगा, या isomorphic का छोरी है, वो तो पता लगाना थोड़ा मुश्किल सा हो जाएगा, अभी order की बात करते हैं, ये कितने order का होगा, in order का होगा, है ना, ये बात agree करेंगे कि नी, आप लोग, कि इनको अगर मैं even ले लूँ, तो dn upon center of dn, center तो हमेशा normal subgroup होगा, तो ये in cardinality का हमेशा हो जाएगा, अब देखिए dn के help से क्या सब हो जाएगा, कहीं कुछ हो रहा है, मदद मिल रहा है dn से, यहाँ पर मुझे dn को क्या बनाना परेगा, तो मुझे यहाँ d21 लेना होगा, तो 42 होगा, नहीं वो तो वर्क नहीं करेगा, यहाँ पर भी ये वर्क नहीं करेगा, है ना, मुझे 18 ओडर का लेना होगा dn, तो फिर तो मुझे d9 ही लेना पड़ेगा, फिर odd ही मिल जाएगा, मज़ा नहीं आया, मतलब ठीक है, एक concept discuss हो गया, बट मुझे उपर उपर से लगा कि साथ वो लग जाएगा, वो नहीं लगा, कोई बात नहीं, option 4 is correct, फिर के लिए तो चल जाएगा अपना काम, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, जी बाई, जेट जी अपना 125 ओडर का है, तो जी बाई, जेट जी अगर मेरे पास 125 ओडर का है, तो center कितने order का होना चाहिए हमारे पास, मतलब चार में से किसी एक option में तो example construct करके दिखाऊंगा ना, अभी तो बोलूँगा कि चलो बाकियों में भी इस तरीके से होगा, तो करता हूँ किसी एक में construct हा, तो जी बाई, जेट जी हमारा 125 ओडर का अगर ले लेते हैं हम, तो ये बन जाएगा, यहाँ पर ये काम करते हैं, ठीक है, इसमें example इजली construct हो जाएगा, एक्शल में क्या है न, कि result के थूरू जब हम काम करते हैं, for example हम कहते हैं कि n greater than equal to 5 के लिए a n simple हो जाएगा, अब हरे इनके लिए simple दिखाना, अब इतना simple थो रही है कि आप सब को दिखा दीजेएगा, ठीक है, वहाँ से मुझे idea मिल जाता है, तो एक इसका है कि अगर आप order of G क्या करें, 125 ले ले हैं न, मतलब 5 cube order का एक non abelion group ले ले, उसका मैं example लिख रहा हूं, कि जैसे 1ab01c001, ठीक है, such that a, b, c, तीनों को कहां से belong करवा लेते हैं, z, p से belong करवा लेते हैं, और p की value यहाँ पर क्या करते हैं, 5 रख लेते हैं, ठीक है, यह आप देख सकते हैं, determinant 1 वाला matrix का collection है, इसको subgroup किसका बना देते हैं, special linear का, sl और n की value में 3 ले लिया हुआ है, मैंने, sl3z5 का subgroup बना दिया, मैंने इसे ठीक है, determinant 1 वाला है, तो यह कितने order का बनेगा, a के लिए 5 choice, b के लिए 5 choice, c के लिए 5 choice, यह p cube order का group बना, और यह matrix multiplication में non abelion group बनेगा, और हमने थोरे टाइम पहले result discuss किया था, कि p cube order का अगर कोई non abelion group होता है, तो उसके center में exactly p element होते हैं, 125 upon 5, कितना बन जाएगा, 25, तो इसका example construct हो गया, अब बाकी का example, try करिएगा ढूणने का, actual में हमें क्या देखना है, कि g by z g cyclic ना होने पाए, तो मतलब g by z g का वैसा order, जिसमें कि सिर्फ cyclic की संभावना नहीं है, non abelion या abelion की संभावना बनी हुई है, तो वहाँ possibility हो जाती है, ठीक है, तो यह 21 order का है हमारे पास, तो 21 order का non abelion group exist करेगा, है ना, p into q order का group होता है, और अगर p divide करता है q minus 1 को, तो group दो ही variety का हो सकता है, या तो cyclic होगा या non abelion होगा, तो जो भी non abelion बनता है, उस वाले segment से यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे हमारा abelion बन रहा है, 9 order का तो cyclic abelion दोनों ही possibility है, यहाँ भी संभाव है, और यहाँ भी संभाव है, ठीक है, डी के लिए क्या कह रहा है, डी 250, हाँ देखिए काम हो गया, खलो बढ़िया हुआ, एक example लिका कहीं तो खाम आया, ठीक है, तो जी अपना क्या हो जाएगा, डी 250, बिल्कुल बढ़िया, कौन कमेंट कर रहे हैं, विजय सर्मा, बहुत बढ़िया, हाँ C के लिए भी D 50 ले सकते थे, बिल्कुल, मैंने कोई दूसरा ले लिया, तो पहले दूसरे में D वाला लगा नहीं न, तो मुझे लगा आप शोरू है, अब कुछ और देख लेते हैं, ठीक है, तो यहां से हो जाएगा, तो बाकी भी, जो बेसिकली, यह तो चलो, हम लो नॉन अबेलियन या सिर्फ अबेलियन, मतलब ऐसा अबेलियन जो साइकलिक नहीं है, वो अगर और का पॉसिबलिटी है, तो सब पॉसिबल है अपना, ठीक है, हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, उसी को यूज में ले रहे हैं, तो सारे यहां पर पॉसिबल हो जाएंगे, ठीक है, बाकी का ऐसे हैं, ट्राइ करके डूड़िये का, इधर भी कुछ ना कुछ मिल जाएगा आपको, इस साइड चला गया है, कोई दिक्कत नहीं होगा, इसमें किनिक होगा, तो वो पूछ सकते हैं, ठीक है, तो मजे से पढ़िए, खुद पर कॉन्फिडेंस रखिए, बनाईए क्वेश्चन, कुछ ना कुछ तो होई जाएगा, नहीं, A और B में DN नहीं लग रहा था, तो इसलिए तो मैंने छोड़ दिया, कि ठीक है, एक्जाम्बल तुम लोग ढूढ़ना आराम से आता, देखो, अब फिर से चलते हैं उस कुष्चन पर आपने, DN लोगा न, अगर मैं याँ पे, तो मुझे बाहर में चाहिए 21, तो मुझे, सॉरी, यहाँ पे मुझे D21 लेना पड़ेगा, तब नहीं, यह 42 ओडर का होगा, और B में 2 आएगा, तो इक्वल टू 21 आएगा, लेकिन DN में N अगर ओड ले लोगा, तो सेंटर तो एक कार्टनलिटी का हो जाएगा, तो वहां से नहीं मिलेगा, ठीक है? इसलिए तो मैं फिर उदर D में भी DN नहीं लगा रहा था, लेकिन उदर लग रहा था वैसे, पे आते हैं, एक सिंपल से क्वेश्चन से सुरुवात करते हैं, जस्ट अगर आपको होमोमोर्फिसम का डेफिनीशन आता है, तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, तो G क्या है अपने पास? एक नॉन अवेलियन ग्रूप है, और Y बिलॉन कर गया G में, and let the maps F, G, H from G to itself be defined by F of X equal to Y, X, Y inverse, G of X equal to X inverse, और H क्या है दोनों का कम पोजिशन है, तो फिर पूछ अभी यह जस्ट एक फंक्टन है, F of X equal to Y, X, Y inverse, जस्ट एक फंक्टन है, प्रीती क्या कह रहा है, नहीं, D 250 ले सकते हैं, 125 वाले में ले सकते हैं, मैं option A और B का कह रहे थे, 21 और 9 था साथ, तो वहां नहीं ले सकते हैं, तो यहां खेर, आपको दो अलग अलग function, दो क्या, तीन function दिये गया है, F दिया गया है, G दिया गया है, और दोनों का composition भी, तो फिर पूछा गया है, कि इन तीनों में से मतलब कौन होमोमोर्फिसम है और कौन नहीं है, अगर आपको definition पता है, हमोमोर्फिसम का, तो आप इस question को कर सकते हैं, F हमोमोर्फिसम है क्या, F of x1.x2 अगर मैं करूँँगा, तो यह क्या आ जाएगा, y, x1, x2, y-inverse, तो यहाँ पर आ जाएगा, y, x1, y-inverse, y, x2, y-inverse, है न, यहाँ लिख सकते हैं, तो यह बन जाएगा अपना phi of x1 और यह बन जाएगा अपना phi of x2, तो पहला question just definition चेक करने के लिए हमने रखा हुआ है, तो यह phi अपना homomorphism तो, sorry, आदत है मुझे phi लिखने की, चलो, यह f आ गया, तो यह क्या हो गया, अपना homomorphism हो गया, तो f homomorphism हो गया, अब g अपना homomorphism है की नहीं, तो चलिए देखते हैं, g of x1.x2 करेंगे, x1.x2 whole inverse, यह क्या हो जाएगा, x2 inverse, x1 inverse, तो इसे मैं x1 inverse.x2 inverse नहीं लिख सकता, क्यों, क्योंकि group हमारा non abelian है, तो इन जनरल मैं ऐसा नहीं कर सकता, तो यह क्या हो गया, basically phi of x2 into phi of x1 बना, मुझे क्या बनाना था, phi of x1 into phi of x2, तो जो नहीं बन पा रहा है, तो इसका मतलब g जो है, वो हमारा homomorphism नहीं बनेगा, not homomorphism, बट अगर मैं g o g h की बात करूँ, h क्या है, g o g, तो g o g of x dot y अगर मैं find करूँँगा, तो क्या हो जाएगा, g of x y का whole inverse, अब यह क्या हो जाएगा, x y inverse, इसका क्या हो जाएगा, whole inverse हो जाएगा, तो यहाँ पर यह अंदर में क्या आ गया, y inverse x inverse, अब यह आ जाएगा अपने पास, x y, अब यहाँ से मुझे g o g of x y क्या मिल गया, मुझे x y मिल गया, अच्छा, g o g of x अगर मैं निकालूँगा, तो हो जाएगा g of x inverse, और यह हो जाएगा x inverse का inverse, तो यह तो x ही हो जाएगा, और g o g of y अगर find कर रहे होंगे, तो यह g of y inverse हो जाएगा, मतलब यह y inverse का ही inverse equal to y हो जाएगा, तो यहाँ पर इसको यह h है, अपना यह h है, तो क्या हो गया, मतलब simply h of x y किसके equal हो गया, hx dot hy के, ठीक है, तो मतलब f और h हमारा homomorphism हो गया, g नहीं हो पाया, ठीक है, तो देख लेते हैं, g and h homomorphism गलत है, h is a homomorphism, g is not, यह बाट ठीक है, f is a homomorphism, g is not, यह भी ठीक है, fg and h are homomorphism, यह गलत है, bc answer, f and h ही तो homomorphism हो आएगा है ना, बाकि तो आप देख तकते हैं, कि यहाँ g and h, तो g यहाँ दिया, वह यह गलत हो गया, और g यहाँ भी दिया, तो g जहाँ जहाँ दिखे वो गलत है, और बाकि f और h है, तो ठीक है फिर, तो अपना b और c answer हो गया, ठीक है, b b answer होगा, h is a homomorphism and g is not, just definition था homomorphism का, इसमें कुछ बहुत special सा नहीं है, हम चलते हैं अगले question पर, ठीक है, यह warm up के लिए था, कि हम homomorphism का definition लगा लें एक बार, अब आते हैं question पर, कि how many onto homomorphism define from यहाँ से यहाँ, z10 x z2 से, z5 x z4 पर कितने onto homomorphism आप define कर सकते हैं, हाँ वाफिया खान बिल्कुल सही answer है, bc, ritu, bc, ठीक है, how many onto homomorphism from z10 x z2 to z5 x z4, कि इतने onto homomorphism बनेंगे यहाँ से, हाँ, बिल्कुल, जी, गंपोजी identity हो रहा था, क्योंकि x y put किया था, हमने x y ही निकल कर आ गया था, option a, मतलब, एक onto homomorphism आप define कर पाएंगे, z10 x z2 से, z5 x z4 में, यहाँ पर हमें पता करना है, onto homomorphism, कि इतने onto homomorphism बना सकते हैं, तो z10 x z2 साइक्लिक ग्रूप है या नहीं, मतलब, अपना domain cyclic है या नहीं, और co domain cyclic है या नहीं, यह बताएं, domain cyclic है या नहीं, और co domain cyclic है या नहीं, domain हमारा cyclic ग्रूप है, yes or no, domain मेरा cyclic है, yes or no, को डोमेन साइक्लिक है बिल्कुल डोमेन साइक्लिक नहीं है अब देखिए वो डोमेन अगर मेरा साइक्लिक है और डोमेन साइक्लिक नहीं है बहुत बढ़िया तो होममोर्फिजम में हम क्या पढ़ते हैं कि A की मैपिंग अगर आप X पे करवाते हैं तो further a to the power n की mapping कहां हो जाती है, x to the power n पे जहां n कहां बिलॉंग करता है, integer से बिलॉंग करता है, मतलब कुल मिलाके generating set of a की mapping कहां पे होती है, generating set of, ठीक है, अब, यहां पे z5 x z4, मतलब यह 20 order का group है, यह isomorphic 2 क्या हो जाएगा, jet 20 होगा, ठीक है, यह हमारा co domain cyclic but domain not cyclic बिल्कुल, तो हमारा co domain 20 order का cyclic group है, तो अगर मुझे, अगर मान लीजिए, f क्या होता है, on to homomorphism होगा, तो there exists a belongs to, या फिर a क्या, मतलब a, b, कुछ इस तरह से, यह belong करेगा कहां से, z10 x z2 में, such that, f of a, b equal to x होगा, और order of x क्या होगा, 20 होगा, क्योंकि homomorphism अगर on to है, तो इसके हर element का pre image मिल रहा होगा, मुझे, तो निश्यत रूप से, जो हमारा 20 order वाला element है, उसका भी pre image मिल ही रहा होगा, and, हम और एक result क्या पढ़ते हैं, कि a की mapping x पे हो, और order of a अगर मेरा finite होता है, तो यह इस बात को imply करता है, कि order of x डिवाइड करेगा, order of a को, ठीक है, and order of x डिवाइड करेगा, order of a, b को, ठीक है, एक्स का order 20 है, तो 20 डिवाइड करेगा, order of a, b को, इसका मतलब order of a, b जो है, वो क्या हो जाएगा, greater than or equal to 20 हो जाएगा, तो jet 10 cross jet 2 में 20 order, या फिर उससे बड़े order का element है, क्या, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यह 20 order का group है, अगर इसमें 20 order का element मिल गया, तो वो तो group ही cyclic हो जाएगा, ना इन ओडर के finite group में अगर इन ओडर का element मिल जाए तो group तो cyclic हो जाएगा वो तो है नहीं इसमें 20 order का element नहीं मिलेगा और 20 से बरे तो बिल्कुल ही नहीं मिलने वाला तो इसका मतलब ऐसा on to homomorphism नहीं हो सकता इस group जलते हैं अगले question पर अगले कुश्चन पर इस एक बार question आपके सामने है समझाया होगा सब लोगों को है बस homomorphism का definition और साथ की जो प्रोपरिटी उसको लगाना है आपको इस question को पर यह क्या कह रहा है ग्रूप का order 55 है ग्रूप हमारा abelian है तो g से g पे एक mapping define की गई है एक पॉफ x is equals to x to the power 7 तो आपको बताना है कि यह mapping homomorphism है क्या वन वन बट नॉट ऑन टू ऑन टू ऑन टू हम आइसो मॉर्फिजम क्या है यह तो अब अना सार रिपीट कर दो कौन सा पिछला question कह रहे है रिपीट कर देने के लिए लास्ट कॉस्चन रिपीट करने बोल रहा है क्या यहां पर ग्रूप का ओर्डर क्या दिया हुआ है 55 दिया हुआ है ठीक है it is cyclic and also gcd of 55 and 7 is equal to 1 then it is isomorphic ओके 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 बहुत बढ़िया order of g क्या है हमारे पास 55 है ठीक है तो result क्या है कि order of g अगर मेरा p q हो जाए पी लेस देन q हो जाए और पी डिवाइड करे q-1 को और पी और q दोनों भाई साब क्या है प्राइम है और पी डिवाइड अगर कर रहा है q-1 को तो g दो तरह का हो सकता है या तो isomorphic to zp q होगा या फिर एक non abelian group बनेगा non abelian group of order p q ठीक है तो यहां पे हम क्या देख पा रहे हैं कि अगर p q order का कोई group है जहां p और q दोनों प्राइम है p less than q है और p q-1 को डिवाइड कर रहा है तो group हमारा या तो सीधा cyclic बनेगा और नहीं तो सीधा non abelian बनेगा मतलब सीधी सी बात यह है कि अगर p q order के abelian group की बात की जारी देंकि सिर्फ abelian बोला जा रहा है उससे यह पता चल गया कि non abelian तो होगा नहीं तो directly क्या हो जाएगा वो cyclic हो जाएगा तो ग्रूप 55 ओडर का दिया हुआ है और ग्रूप abelian दे दिया है हमें ठीक है तो इसका मतलब क्या हो गया कि ग्रूप हमारा cyclic है तो अब जी बेसिकली क्या हो गया हमारा जेड 55 हो गया जी से जी पे हमने function define किया 5 क्या define किया 5 of x equal to x to the power 7 बिसिकली यह क्या है जेड 55 से लेकर के जेड 55 अब यहां है x to the power 7 x की mapping हम कहां करा रहे है मतलब अगर मैं cyclic to cyclic की बात करूं तो जब भी कभी आप homomorphism count करते हैं domain आपका cyclic group है आप generator का image देखिए कहां जा रहा है तो वन की mapping कहां हो रही है 7 पे mapping हो रही है ठीक है अब वन की mapping 7 हो रही है और order of 7 यहां पे क्या है order of 7 आपको निकालना है तो order of 1 to the power 7 करिए एक result होता है order of a to the power r is equals to order of a upon gcd of order of a and r ठीक है तो a क्या है हमारे पास यहां order of 1 वन तो generator है जेट 55 का तो वन अपना 55 order का element है तो 55 upon gcd of order of a 55 and 7 equal to 55 upon 1 यह क्या आजाएगा 55 तो अभी विजय सर्मा जो result बता रहे थे कि अगर हमारा यह जडन बन गया और n और इस x की power में जो quantity रखी गई है इन दोनों का gcd 1 हो जाने से यह 11 on to homomorphism मतलब आईसो मॉर्फिक हो जाएगा कैसे होगा उसका reason यहां रखा हुआ है कि इन दोनों के gcd 1 हो जाने से क्या हो जाएगा कि 1 to the power 7 का order क्या हो जाएगा 55 ही हो जाएगा मतलब generator की mapping मैं कहां करा रहा हूँ generator पे 7 भी generator है और 1 तो generator था ही इधर का generated by 1 इधर का z 55 बना देगा और generated by 7 जो है इधर का z 55 बना देगा यह homomorphism on to है और आप verify कर सकते हैं यह 11 भी है हुआ है तो 11 on to homomorphism भी चेक कर सकते हैं तो यह बन जाएगा आइसो मॉर्फिजम है कि क्योंकि यह जो रिजल्ट देखिए एक ही बात से तो कई बाते कही जा सकती है जैसे हम यहां पर कह रहे हैं कि generated by one domain generate करेगा और इधर one की mapping for example 7 यहां पर x की जगह पर है एक्स का generating यहां पर जो आ रहा है तो generator का image किसको generate करता है range को generate करता है और homomorphism अगर on to है हमारा तो वही range के बराबर हो हो जाएगा ना obviously मतलब को domain के बराबर हो जाएगा और यह तो homomorphism तो फिर भी बरी बात हो गई हम अगर दो finite set पे काम कर रहे हैं और दोनों कि अगर अगर एफ हमारा आईसो मॉर्फिजम है तो homomorphism तो होगा ही होगा है ना 11 but not on to गलत हो जाएगा on to homomorphism बट नॉट वन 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 यह भी गलत हो जाएगा कि चले आगे किनिकों पर दिक्कत नहीं होगा अगर होगा तो पूछ लेंगे हाँ जे अब जेड एट से जेड ट्वैल पे यहां पर फाई कर लिजे जेड एट से जेड ट्वैल पे मुझे homomorphism काउंट करनी है कुछ इस तरह से कि टू की मैपिंग किस पे हो जाए पूर पे हो जाए जेड एट से जेड ट्वैल पे हम ऐसी कितनी homomorphism बना सकते हैं कि टू की मैपिंग किस पे हो पूर पे हो कि इतनी homomorphism बना सकते हैं ऐसी जेड एट से जेड ट्वैल पे ऐसी कितनी homomorphism बना सकते हैं जिसमें टू की मैपिंग फूर हो कितनी homomorphism होगी यह थी कि नंबर मतलब 0 great मागी लोगों का अच्छा अर्ग्यदे सी पूजा डी दिक्षा राजपूत सी पूरी ठीक है देखते हैं 5 of 2 कहां पे जा रहा है 4 पे जा रहा है homomorphism है तो यह distribute होगा 5 of 1 प्लस 1 क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा मतलब 2 time 5 of 1 क्या बन जाएगा 4 बन जाएगा तो 5 of 1 क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा order of 1 क्या है अपने पास z8 में 1 हमारा 8 order का element है और order of 2 क्या है कहां पे z12 में यह हमारा 6 order का element है और 6 8 को divide करता ही नहीं है अगर a की mapping x पे होती है अगर finite order का element होता है तो x के order को a के order को divide करना पड़ता है पर यहां पे हो नहीं रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया जीरो होमोर्फिजम जेडेन से जेडेन पे total number of homomorphism gcd of nm के बराबर होता है ठीक है वो total number of homomorphism है उसमें हमने कोई restriction नहीं लगाया है जो define हो पाना संभव है उसको हमने गिल लिया है अब यहां पे बुलाई नहीं तुम ऐसा ही define करो तो ऐसा define करने में तो समस्या है वो नही रही है जीरो हो गया ठीक है मुस्टली लोगों का अंसर सही है एक आज जिनका रॉंग हो गया है वो चेक कर लेंगे कि कहां गलत हुआ चलते हैं अगले question पर अगर आपको homomorphism का definition आता है ना लगाना कैसे है definition तो आप कर लेंगे ठीक है अब इस question में पूछा है कि चार situations आपको दिये गए हैं चार option में और आपको बताना है कि किस situation में हम on to homomorphism define कर सकते हैं तो जब भी आप homomorphism count कर रहे हैं हो तो दो चीज हो सकती है कि for example आप G से G डैस पर homomorphism define कर रहे हैं तो जी आपका cyclic हो सकता है या फिर non cyclic होगा तो जी अगर आपका cyclic है ना तब आप generator का image देखिए आप कहां कहां मिल सकता हम तो generator को map करने की जितनी choices होंगी ना homomorphism उतनी मिल जाएंगे आपको और अगर जी आपका non cyclic मिल जाए अब चाहे वह abelian हो या non abelian matter नहीं करता आपको किसके help से जाना है fundamental theorem क्या कहता है कि which upon kernel of p Holly Nitkan एक homomorphism है जी से g-स में वह किसके isomorphic होता है range of five के जो की subgroup किसके होता है जी-स के मतलब खिर से जी-स पे कोई homomorphism आपने बनाया है तो जी upon kernel ओप फैऀ हमेशा asomorphic होता है range of थाए है अतलब peso कहा सकतेix की अगर जी हमारा finite है तो order of g upon kernel of 5 यह simply equal होगा order of g upon order of kernel of 5 और यह किसके equal हो जाएगा order of range of 5 के ठीक है इस result को use में लेना है यहाँ पे कैसे use करेंगे इस result को तो वो बनाना है on to homomorphism बनाना है तो यहाँ पे order of range of 5 किसके बराबर हो जाएगा order of s4 के बराबर जो कि 24 है अब यहां से बिठा दीजिए यहां पे order of g कितना है अपने पास 120 upon order of kernel of 5 इक्वल टू क्या आ गया 24 24 इंटू 5 120 तो order of kernel of 5 क्या हो गया 5 हो गया मतलब अगर यह homomorphism on to बनेगा तो उस समय आपको पांच order का kernel चाहिए होगा लेकिन domain में s5 है s5 के पास कितने normal subgroup होते हैं तीन ही होते हैं trivial a5 s5 तीनों में से कोई भी पांच order का नहीं है क्योंकि kernel कौन बनता है normal subgroup अब normal subgroup का तो च्वाई से ही तीन है यह तो तीनों में से कोई s2 में अगर मुझे on to homomorphism बनाना है तो अब मैं directly लिख रहा हूं यह अपना 2 order का है और यह कितने order का है 24 order का है तो kernel मुझे कितने order का चाहिए होगा 12 order का s4 के पास 12 order का kernel है a4 बन जाएगा वहां से यह हो जाएगा अब यहां पे 5 order का range चाहिए तो kernel कितने order का चाहिए होगा 24 order का अब s5 के पास तो यह तीनों normal subgroup होते हैं इसमें से 24 order का कोई नहीं है तो यह नहीं हो पाएगा s4 से z4 में range 4 order का है तो kernel मुझे 6 order का चाहिए होगा तो s4 के पास identity isomorphic to k4 a4 और s4 यहीं सब नॉर्मल होता है तो कोई भी नॉर्मल subgroup नहीं होता है इसके पास यह भी discard हो जाएगा तो सिर्फ बी आंसर होगा mostly लोगों ने भी प्रांसर किया है दीपक रामेश्वर प्राजक्ता रितु आप लोगों का भी है और जिनका अभी है तो वह एक को देख लेंगे एडिसकार्ड हो चुका है हमारा चलते हैं आगले question पर अब कहे रहा है जी हमारे पास finite abelion group है in order का pick each correct statement from below यह question हमारा pyq है यह question हमारे ही net के ही exam में पूछा हुआ है ठीक है इस question को solve करने के लिए simple psych logic है कि दो result basically यहां पे लगने हैं एक तो यह है कि finite abelion group में लगरांज theorem का converse true होता है मतलब group के अगर कोई an order के abelion group की बात कर रहे हैं तो इनके जितने भी divisor हैं और उस order का subgroup मिलेगा और normal मिलने वाला है पहला और दूसरा कि अगर कोई abelion group है in order का तो या तो वो cyclic होगा और नहीं तो cyclic group के product के format में लिखा जा सकेगा दिख्षा कह रहे हैं सर एक बार और बता दो ठीक है फिर करता हूँ explain एक और बार देखिए यह जो fundamental theorem है ना जी अपॉन करनल और फाइज आई सो मॉर्फिक टू रेंज और फाइज जो की सब ग्रूप किसका होता है जी डास का तो अगर ग्रूप हमारा finite order का होगा तभी division वगरा जैसी बातें करते हैं हम ठीक है थैंक्यू देपक अब एक्जाम कट हैं मैं अच्छे क्वेस्चन तो लेकर आएंगे वड़ना फिर आपका टाइम क्यों खराब करना है की नहीं जब आप हैं हमारे साथ 3 घंटे तो कुछ special हो ना आपको लगे कि कुछ सीखा है हमने इस 3 घंटे में आजी तो जी अगर हमने फाइनाइट लिया हुआ है अगर हमने फाइनाइट ग्रूप लिया हुआ है तो फाइनाइट में डिविजन जैसी बाते होती है ना तो order of g upon kernel of 5 simply order of g upon order of kernel of 5 के बराबर होगा और वो equal किसके होगा range के order के तो question में क्या बोला है ना कि आपको जो homomorphism चाहिए वो क्या चाहिए on to homomorphism चाहिए मतलब range का order co domain के बराबर चाहिए तो फिलहाल वाले case में order of range of 5 किसके बराबर हो जाएगा Nerd of को डोमेन के ठीक है order of range of 5 किसके पराबर होगा order of को डोमेन के अब सोचिए कि यहाँ पर range आपका 24 order का है ना वैसे तो यह को डोमेन है लेकिन on to बनाना है तो range हो गया यह अब range आपको 24 order का चाहिए ग्रूप आपके पास 120 order का है तो 120 को किस से यहाँ on to homomorphism define होगा और करनल होता है हमेशा normal subgroup अब s5 के यही तीन normal subgroup है इन तीनों में 5 order का कोई नहीं है तो फिर तो नहीं हो पाएगा ना on to homomorphism आजे किन का था यह दिख्षा का दिख्षा clear है concept कि आजे कोई दिक्कत होगा तो बताइए का मैं उधर यह explain कर दूंगा ठीक है अब पहला option क्या है कि अगर डी डिवाइड करता है एन को देन देर एक्जिस्ट अ सब group of g of order d और क्या दिया हुआ है कि gbf finite of alien group of order in then pick the each correct statement तो डी अगर n को डिवाइड करे तो डी order का एक सब group मिलेगा तो यह option इसलिए true होगा क्योंकि finite of alien group में lagarans theorem का converse true होता है यह तो वहां से directly true हो जाएगा इसे हमें verify करने की भी जुरूत नहीं है standard result है अब कर रहा है कि d अगर डिवाइड करेगा इनको तो एक element मिलेगा order d का तो हम क्या कर सकते हैं जी को isomorphic to k4 ले सकते हैं इसमें आ जाएगा identity a b and a dot b ठीक है तो चार तो डिवाइड कर रहा है k4 के order को लेकिन 4 order का कोई element नहीं है न चाहें तो सबसे simple k4 e है वो z2 cross z2 ले लिजिए तीन element मिल जाएंगे दो order के तो यह अपना discard हो गया कि कह रहा है कि if every proper subgroup of g is cyclic then g is cyclic आप यहाँ पे s3 ले सकते हैं s3 के सारे proper subgroup cyclic होते हैं even आप चाहें तो q8 ले सकते हैं उसके भी सारे proper subgroup cyclic होते हैं लेकिन group हमारा cyclic नहीं होता है तो यह भी discard हो गया अपना अब आते हैं डी नंबर पे डी नंबर में क्या कह रहा है कि if h is a subgroup of g then there exists a subgroup n of g such that g by n is isomorphic to h simple तो देखिए इसको समझाने के लिए इसे हम proper proof कर सकते हैं बट अभी उसमें जाने की जुरुत नहीं है logic आप समझें अभी फिलाल आप mcq कैसे solve करते हैं उस पर ध्यान देते हैं कि g जो है हमारे पास क्या है finite abelion group है तो for example मैं समझाने के लिए बता रहा हूं कि g मान लिजिए 10 order का है ठीक है तो 10 के कितने divisor हैं 1, 2, 5 and 10 यह 4 divisor हैं इसके अलावे तो 10 का positive divisor नहीं है तो मान लिजिए कि एक order का जो subgroup है वो हमारा h1 है दो order का जो है वो h2 है यह हमारा h5 बना देते हैं और इसको h10 बना देते हैं ठीक है तो by lagrange theorem का converse g के पास एक order का दो order का 5 order का 10 order का सब तरह का subgroup मिलेगा अच्छा तो अब देखिए जब आप g upon h1 करेंगे यह चारो abelion के subgroup है तो normal होंगे और अगर normal subgroup है तो मैं quotient group की बात कर सकता हूँ तो g upon h1 इसका order क्या होगा order of g upon h1 यह एक order का और यह हमारा 10 order का तो यह बन जाएगा 10 order का फिर order of g upon h2 करेंगे तो यह आपको मिल जाएगा 5 order का order of g upon h3 करेंगे यह मिल जाएगा 2 order का और order of g upon h10 करेंगे तो यह मिल जाएगा आपको 1 order का पहली बात दूसरी बात क्या कि जब हम quotient group पढ़ते हैं तो वहाँ यह पढ़ते हैं कि g अगर abelion होता है तो g by h हमेशा क्या होगा abelion होगा तो obviously यह 4 हमारे abelion group भी होने वाल of g there exist a subgroup n of g such that gyn is isomorphic to h अब देखिए अब अगर मान लिजिए h मेरा एक order का हो रहा होगा तो उसके लिए gyn को h के isomorphic करना है तो h अगर मान लिजिए मुझे एक order का चाहिए तो उसके लिए n किस तरह का मिलेगा मुझे jet 10 type का मिल जाएगा फिर h अगर मेरा 2 order का हो रहा होगा तो उसके लिए n मुझे 5 order का मिल जाएगा H अगर मुझे 5 order का चाहिए तो उस समय N मुझे 2 order का मिलेगा और H अगर 10 order का चाहिए तो N 1 order का अब इन 4 के अलाबे 5 पॉसिबिलिटी भी तो नहीं है ना बात समझ रहे हैं मैं proof नहीं कर रहा हूं जस्ट एक idea दे रहा हूं आपको इस तरीके से आप कर सकते हैं कि आपको कितने भी order का एक quotient group चाहिए ना तो उसके लिए आप क्या करिए कि for example 10 order के group के help से आपको 5 order का quotient group चाहिए तो upon में 2 order वाला ले लीजिए यहां 10 order का चाहिए तो upon में 1 order का ले लीजिए और इस तरीके से आप define कर सकते हैं तो D number हमारा true हो जाएगा तो AD mostly लोगों का answer था तो A and D दोनों सही हैं ठीक है यह PY क्यों था आपना निटका ही पूछावा गुश्चा नहीं अब इस question को देखिए इन क्या दिया हुआ है normal subgroup है G का इस question को मैं real में countability में भी use करता हूँ और यहां पर भी हम इसे use कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है दोनों ही जगा यह use हो जाएगा suppose N is a normal subgroup of a group G which one of the following is true तो कह रहा है कि G अगर हमारा infinite group है तो G by N भी हमेशा infinite group होगा G अगर non-abalian group है तो G by N non-abalian होगा जी अगर cyclic है तो G by N abalian होगा और G अगर abalian है तो G by N cyclic होगा then का मतलब होता है imply करना then का मतलब imply करना ठीक है साइलो कितनी देर में स्टार्ट होगा साइलो वैसे कुछ दिर में हो जाया का स्टार्ट बट साइलो में examination point of view से ज्यादा कुछ बताने के लिए होता नहीं है ठीक है जो logic है जो mind game है वो इधर अंदर ही जादा है मतलब साइलो में वैसे तो बात में चलके बहुत कुछ है बट हमारे एक्जाम में जो आता है तो वहां पर बिसिकली साइलो फर्स थेयोरम सेकेंड थेयोरम थर्ड थेयोरम कुछ की दिर में आ जाएगा साइलो का भी question मैंने कुछ इस तरीके से ही number of questions लिए थे कि 3 hours में तो हो जाए 7 to 10 के timing में तो जी अगर हमारा infinite group है तो क्या g by n infinite होग इसका answer नहीं करें आप लोग अंसर तो करिए मैं explain करना शुरू कर दिया दिपांसी cd ओके रितो अंसर कर रहा है उसमें से बी किसी का answer नहीं है ठीक है a c और d अच्छा नाजीरा समीर ने बी answer कर रहा है तो फिलहाल चारो option जो है वो answer होने की कगार पर है चलिए देखते हैं जी हमारे पास अगर infinite group है तो gyn क्या होगा infinite group होगा ठीक है तो अभी एक student ने अब हमें जेड़ अपॉन एंजेड का example दिया था उपर कमेंट चला गया इसलिए मुझे दिखनी रहा है कि इन्हीं ने जेड़ अपॉन एंजेड दिया था पता नहीं साथ डिलीट करके नहीं इसी 1395 ने जेड़ अपॉन एंजेड बोला था देखिए जेड़ हमारे पास इंफाइनाइट है ना लेकिन जेड़ अपॉन एंजेड करते हैं तो यह आईसो मॉर्फिक टू जड़ एन होता है ठीक है तो ग्रुप अगर इंफाइनाइट हो तो ज़रूरी नहीं है कि उसका करिए यहां पे कि जी को S3 ले लिजिए और H को यहां पे एन बोला हुआ न एन को A3 ले लिजिए एन को नॉर्मल सब गुरूप लेने के लिए बोला है तो S3 में A3 नॉर्मल होता है तो जी बाई N किसके आईसो मॉर्फिक हो जाएगा यह तो साइक्लिक हो गया अबेलियन है तो इससे यह imply नहीं करेंगे कि जी वाइन नॉन अबेलियन होगा फिर जी अगर हमारे पास साइकलिक गृप है तो इंपलाई करता है कि जी वाइन अबेलियन होगा एक्ट्वल में साइकलिक हो ऐसा जरूरी बिल्कुल नहीं है तो यह हमारा फॉल्स हो जाएगा तो सी नंबर आंसर हो जाएगा कि चलते हैं आगले कुश्चन पर आपके सामने है हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपने इस तरी यह थ्री लिया था ठीक है अगर आप में से कोई सही बोलेगा तो हुमारा काम है उनका होसला आप जाई करना वह अप्चन हमने यहां यूज कर लिया ठीक है कि यह अपना पीवाई क्यूई है कि कंसीडर दा सिमेट्रिक ग्रूप एस ट्वैंटी एंड इट्स सब ग्रूप एट्वैंटी कंसिस्टिंग ऑफ औल इवन पर्मूटेशन एंड एच क्या है अपने पास सेवन साइलो सब ग्रूप ऑफ एट्वैंटी है फिक इच कॉरेक सब्सक्राइब कर दिया वह आपने डारेक्ट प्रॉडप कर सकते हैं वहां से एक्जंपल कि मुद्ध अगा कर तो चलिए एक एक्जामपल मैं उसका लिखी दे रहा हूँ Q by Z जब आप डिफाइन करते हैं न ये आइसो मॉर्फिक होता है H F के H F का मतलब क्या है हमारे पास collection of all finite ordered element of C star dot हमारा uncountable order का abelion group होता है तो ये H F जो है ना ये non cyclic abelion group बनता है C star dot का ठीक है H F नाम इसलिए है क्योंकि C star dot के सारे finite order के element का collection है ये हमारा countable infinite order का non cyclic abelion group होता है चलिए अब आगे आते हैं तो ये तो खैर पी वाई क्यू है इस question को बस मैंने इसलिए रखा है कि साइलोज में बिसेकलिए आपको statements पता होने चाहिए उसको यूज कैसे करना है तो फिर आप कर सकते हैं ठीक है कि अब आते हैं कि हमें और आप सेवन एसेज़ी का order बताना है ठीक है order of seven एसेज़ी इन ए-20 तो order of a20 क्या होता है हमारा कि order of a20 अगर हम निकाल रहे होंगे तो वह क्या हो जाएगा 123.7 तक जाएगा तो डॉट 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 14 तक जाएगा और फिर 19 इंटु 20 हो जाएगा भूल अपान टू है ठीक है तो टू से तो इधर कट जाएगा आपका यह 7 और यह 7 रह जाएगा यहाँ पर यह क्या हो जाएगा 7 स्क्वार इंटु सम्थिंग order of 7 एसेज़ी इन ए-20 कितना हो जाएगा 49 हो जाएगा ठीक है तो एच जो दिया हुआ है उसकी कारडिनालिटी क्या हो जाएगी 49 हो जाएगी ठीक है अब कहा रहा है कि एच मस्ट भी साइक्लिक हमारा साइक्लिक होगा क्या एच के साइक्लिक होने के लिए एच अगर 49 ओडर का ग्रुप है और अगर यह साइक्लिक होना चाहता है तो इसे 49 ओडर के से मुझे जनरेट करना होगा लेकिन के 20 का तो छोड़ दीजिए एस 20 के पास भी 49 ओडर का एलिमेंट नहीं है क्योंकि 49 ओडर का एलिमेंट बनाने के लिए जो एलिमेंट का साइकल डिकम्पोजीशन होगा उसका एलसीम कितना होना चाहिए 49 लेकिन 7 और 7 करेंगे तो एलसी ग्रूप ऑफ ए 20 तो ए एन में जब एन ग्रेटर देन इक्वल टू 5 होता है ना तो दो ही नॉर्मल सब ग्रूप होते हैं ये खुद और आइडेंटिटी 49 ओडर वाला नॉर्मल सब ग्रूप नहीं होगा यहां पर अब कह रहा है कि एनी 7 साइलो सब ग्रूप ऑफ एस 20 इस the subset of A20 तो इसको solve करने का दो तरीका हो सकता है एक तरीका तो यह है कि आप properly इसको verify कर लें दूसरा तरीका यह कई तरीके हो सकते हैं दो ही क्या तो मैं जो तरीका बता रहा हूं वो मेरे हिसाफ से shortest way है वो यह है कि SN के किसी भी सब ग्रूप के बारे में हम एक result प्रूप करते हैं कि SN का कोई भी सब ग्रूप है या तो उसमें सिर्फ इवन पर्मूटेशन कंटेंड होगा नहीं तो exactly आधे इवन आधे और पर्मूटेशन कंटेंड होंगे ठीक है तो 49 order का अगर यह A20 का सब ग्रूप है तो definitely S20 का भी सब ग्रूप होगा सब ग्रूप सब ग्रूप होत प्रूप करते हैं कि या तो उसमें सारे इवन पर्मूटेशन होंगे तो आधे इवन आधे और पर्मूटेशन होंगे तो यह 49 order का है तो इसे हाफ हाफ में आप नहीं बाट सकते मतलब आधे इवन आधे और वाला तो condition है नहीं यहां पे मतलब सारे के सारे इवन पर्मूट हाँ जी अब अगला है कि G denote the group S4 cross S3 then 2 silo subgroup of G is normal 3 silo subgroup of G मतलब 2 silo मतलब 1 2 SSG मिलेगा जो normal होगा 1 3 SSG मिलेगा जो normal होगा SSG के बारे में क्या है कि PSG unique if and only if it is normal कोई PSG normal होता है कब if and only if वो unique हो तब जाके वो normal होगा 2 SSG of G is normal तो unique अगर हुआ तो हो जाएगा normal 3 SSG of G is normal unique होगा तो हो जाएगा normal G has a non-trivial normal subgroup और G has a normal subgroup of order 72 अब को बताना है कि कौन सा answer true है इसमें से बताए फटाफट से फिर explain करते हैं इस फोर क्रॉस एस थ्री यह कितना हो जाएगा यह 24 और का है कि क्यूब इंटू 3 order का है और इंटू एस थ्री इंटू 3 order का है मतलब यह टू तो दी पावर 4 इंटू 3 तो दी पावर 2 order का है ठीक है तो order of s4 cross s3 क्या है हमारे पास 2 तो दी पावर 4 इंटू 3 square तो यहां से क्या हो जाएगा order of 2 ssg हो गया हमारे पास 2 तो दी पावर 4 पिर order of 3 ssg हमारे पास हो जाएगा 3 to the power 2 अब हमें क्या करना है number of 2 ssg क्या हो जाएगा number of 2 ssg ऐसे आप जो आप silo में formula यूज करते हैं कि 1 प्लस 2 k इसको divide करे तो चाहे आप group के order को divide करवाई है चाहे index को divide करवाई है matter नहीं करता इंडेक्स को divide करवाएंगे तो 3 sq को divide करेगा k की value zero रखेंगे तो इसकी value one आ जाएगी k की value one रखेंगे तो three आ जाएगा और k की value are two अगर मैं रख दूँ तो five आएगा वो divide नहीं करेगा 3 रखूं 7 आएगा डिवाइड नहीं करेगा अगर 4 रख दू तो यह 9 आए जाएगा डिवाइड कर जाएगा तो यहाँ पर 1, 3, 9, 3 पॉसिबिलिटी आ रही है मेरे पास ठीक है तो अब 1 होगा या 3 होगा या 9 होगा तो अगर मैंने किसी तरह से यह दिखा दिया कि 1 नहीं होगा आप 3 या 9 जो भी हो तो PSSG के बारे में क्या रिजल्ट है यूनीक होता है दिन नॉर्मल होता है नहीं होगा तो फिर नहीं होगा तो S4 क्रॉस S3 के 4 ओडर के सब ग्रूप जो हैं स्थीन ओडर के सब ग्रूप एक्चुली 2 SSG कितने ओडर का है हमारे पास 16 ओडर का है तो यहाँ पर 16 ओडर के जो सब ग्रूप होँगे वो 2 SSG होँगे 16 ओडर का सब ग्रूप आप कैसे बनाएंगे वो देखिए 24 इंटु 6 ओडर का ग्रूप है आपका तो यहां से आप 16 order का बनाना चाहते हैं तो यहां से 8 into 2 order का कर लीजिए तो 16 order का बना पाएंगे आराम से उसके अलावे और क्या हो सकता है 8 into 2 इसके अलावे तो और possibility नजर नहीं आरे न 16 order के लिए इस product के हिसाब से अगर देखा जाए तो तो यहां पे S4 के पास 8 order के कितने subgroup होते हैं 3 subgroup होते हैं जो isomorphic किसके होते हैं D4 की S4 के पास total 30 subgroup होता है 30 subgroup जिसमें से की 3 subgroup किसके isomorphic होते हैं D4 की और इधर S3 के पास 2 order के कितने subgroup हैं 3 subgroup हैं तो यहां पे 3 into 3 मैं कितने subgroup बना सकता हूं 9 subgroup बना सकता हो 16 order का है ना डीप 4 टाइप का पहला लेंगे तो इधर से 3 possibility दूसरा लेंगे 3 possibility तीसरा लेंगे 3 possibility 9 possibility निकल गर आ जाएगी 2 SSG unique नहीं है तो normal नहीं होगा ठीक है अब 3 SSG पूछा है तो order of 3 SSG क्या है अपने पास 3 square है अब देखिए 9 order का अगर आपको unique subgroup मिल जाए तो normal हो जाएगा और unique नहीं मिलेगा तो क्या होगा नॉर्मल नहीं होगा तो 9 order के कितने subgroup होंगे उसके लिए आपको क्या करना है एक ही तरीका है आपके पास 3 into 3 order का देखिए अगर ऐसे देखना है आपको product के format में तो यह देखना ठीक है इधर से तो एक ही मिलेगा बट यहां से चार मिल जाएगा तो यूनिक तो इधर भी नहीं है तो यह भी false हो गया अब जी है जान नॉन ट्रिवियल नॉर्मल सब ग्रूप तो देखिए नॉर्मल सब ग्रूप का जो product आप बनाएंगे न वो हमेशा normal होता है ठीक है मतलब मेरा यह कहना है कि अगर N1 है न वो normal है G1 में N2 नॉर्मल है G2 में तो N1 क्रॉस N2 जो है वो आपका नॉर्मल हो जाएगा G1 क्रॉस B2 में ठीक है तो हम कहां बात कर रहे हैं S4 क्रॉस S3 में यहां से A4 उठा लीजिए यहां से A3 उठा लीजिए यह प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रूप बन जाएगा आपका पिर G has a normal subgroup of order 72 तो 72 order का normal subgroup आपको बनाना है तो सिंपल सा तरीका है यहां से S4 ही रहने दीजिए 24 order का और यहां से A3 कर लीजिए आप तो 24 x 3 72 order का normal subgroup मिल जाएगा आपको यह भी true हो गया तो cd answer करा हुआ कुछ लोगों ने वाफिया और प्रिंसी ने आपका अंसर बिल्कुल ठीक है और बांकी दिक्षा ने भी C और D किया हुआ है दीपक ने CD मुश्री लोगों ने किया हुआ है CD यह हो मोर्फिजन का कुश्चिन इसमें आ गया गया क्या एसन दिनोट पर्मूटेशन ग्रूप अनन सिम्बल्स और इन इन इस अप ग्रूप और मूटेशन बिच वह लाग इसा ट्रू दैर एक्जिस्ट अ इसन फाइनाइट गुरूप विच इस नौट असब गूरूप आप ने नहीं यह एक्शल में हम लोग एक थेवरम पढ़ते हैं उसका नाम क्या है कैले थेवरम ठीक है के ले थेवरम क्या कहता है कि दुनिया का कोई भी गूप है न वो गूप आफ बाइजेक्शन का क्या बनता है कि देख लेते हैं अगर आपकी बाद ठीक है तो ठीक है फिर कि अधियर एक्जिस्ट कहां बोला है कि अधियर एक्जिस्ट नहीं बोला ना देखिए है बोले ना दोसका मतलब गारंटी है ठीक है कि अब यहां आते हैं कि दुनिया का कोई भी ग्रुप है न वह हमेशा कि ग्रुप आफ बाइजेक्शन के किसी सब ग्रुप के आईसो मॉर्फिक होगा ठीक है मतलब केले थे और हम बिसिकली कहता क्या है वह मैं लिख हूँ कि फार एवरी जी जी क्या है हमारा ग्रुप है जी सब ग्रुप होगा जी आईसो मॉर्फिक होगा एच के कि जी जो है वह आईसो मॉर्फिक होगा एच के जो सब ग्रुप किसका है ग्रुप आफ बाइजेक्शन के इसका मैं क्या नाम दे दूँ आइसा कुछ नाम दे देता हूं ठीक है अब जी बाइजेक्शन को डिफाइन कैसे किया हुआ है तो फाइ डिफाइन फ्रॉम जी टू जी विच इस वन वन ओन टू और इसे ग्रुप बनाया है हमने विद रिस्पेक्ट टू कम पोजीशन ठीक है मतलब दुनिया का कोई भी ग्रुप आप उठा लिजे ना ठीक है तो वो उसी ग्रुप से उसी ग्रुप पे जतने वन वन ओन टू फंक्सन में जतने बाइजेक्शन डिफाइन किये गए हैं उसका विद रिस्पेक्ट टू कम पोजीशन जो आप ग्रुप बनाएगा तो उसी के किसी सब ग्रुप के आईसो मॉर्फिक होगा मतलब दुनिया का कोई भी ग्रुप है वो ग्रुप आफ बाइजेक्शन के सब ग्रुप के आईसो मॉर्फिक होता है यह पहली बात होगे अगर हम finite group पे बात कर रहे होंगे, in order के group पे, तो n element वाले set से n element वाले set के 1-1 on to byjection के collection कोई तो sn बोलते हैं न, यहां directly लिख सकते हैं, और साथ ही, जी isomorphic होगा, h के जो subgroup होगा, किसके, an plus 2k, तो यह भी result है, अगर sn से नहीं, अगर आप an से relate करना चाहते हैं, तो आप ऐसे relate कर सकते हैं, ठीक है, तो इन ही results को ध्यान में रखते हुए, यह हमारा question है, there exists a finite group which is not a subgroup of sn for any n greater than equal to 1, यह बात तो ठीक नहीं है, क्योंकि कोई भी finite group अगर है, तो इस तेन के किसी ने किसी subgroup के isomorphic होगा, किसी खास n के लिए, जो भी n order के बारे में हम बात कर रहे होंगे, अब कहरा है, every finite group is a subgroup of an for some n greater than 1, यह some बोल के अपना काम कर दिया, कोई भी n order का group है, तो वो क्या होता है, an plus 2 के किसी subgroup का isomorphic होता है, जिस n order के group की बात कर रहे होंगे, उसमें 2 एड़ कर लेंगे, क्योंकि अपने पास for some बोला हुआ है, यह option true हो जाएगा हमारा, अब इसके बाद कहा रहा है कि every finite group is a quotient of an for some n greater than equal to 1, तो यह बात ठीक नहीं है, क्योंकि n की value अगर हम greater than equal to 5 लेते हैं न, तो a5 का quotient group दो ही तरह का बनेगा, या तो an upon identity, नहीं तो an upon an, यह isomorphic हो जाएगा z1 के, यह isomorphic हो जाएगा an के, तो an का जो quotient होगा, खास्तोर से greater than equal to 5 के लिए, या तो वो an जैसा ही होगा, और नहीं तो z1 जैसा होगा, फर एक्जामपल मुझे 50 order का abelion group चाहिए, तो वो तो न an जैसा होता है, न जडवन जैसा होता है, तो हर group जो है, हर finite group वो an के quotient जैसा ही हो, यह जरूरी नहीं है, ठीक है, अब कहरा है no finite abelion group is a quotient of sn for n greater than 3, अब no finite abelion group बोला है, यह बात ठीक नहीं है, फर एक्जामपल मैं S4 ले लूँ, तो S4 upon A4 कर दूँँगा, तो एक किसके आईसो मॉर्फिक होगा, जड़ टू के, इनकी value greater than 3 बोला था, ना तो हमने 4 ले लिया, तो जड़ टू तो एक finite abelion group है ना, जो S4 के quotient के जो है, आईसो मॉर्फिक है, तो कर रहे है, no finite abelion group is a quotient of essence, यह बात गलत है, तो सिर्फ B number answer ठीक है, कोई दिक्कत इसमें, नहीं होना चाहिए, चलिए, तो ओबर करें आज के lecture को, exactly 10 o'clock पे हमारा lecture over हो रहा है, तो I hope आपने आज के lecture को enjoy किया होगा, बहुत कुछ सीखा होगा आपने, चीजने revise हुई होगी आपकी, तो next जो होगा हमारा, next week में हम फिर से एक बार आपके साथ ring theory लेके जुरेंगे, तो obviously आपने आज के session को enjoy किया होगा, तो next week में फिर से जुरेंगे, तो फिर आपके साथ सर होंगे और नए lecture के साथ, नए subject के साथ, thank you, thank you,